हेलो बच्चा लोग, कैसे हो आप सब? उम्मीद है आप लोग एकदम मस्त होंगे। सो मैं हूँ ताना मुंजाल। तो भाई शुरुआत करने से पहले यार आप लोग बता दो कैसे हो, मस्त मजे में हो कि नहीं? हाय सबको, पहले तो यार कैसे हो? अरे एकदम बढ़िया यार, मैं बढ़िया, आप बताएं। हाय हाय हाय। अच्छा सुनिए, आज की क्लास में करना क्या है, जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है आपके 11th class के बच्चे बड़े ध्यान से समझ लीजिए। माइक्रो इकोनॉमिक्स और स्टैटिस्टिक्स में जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है आपके सारे एक बार डिस्कस करेंगे कि कहाँ से आपके थ्योरी का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, कहाँ से आपका एमसीक्यू का कोई ना कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, मतलब मीन से आपको क्या टॉपिक करना है, मतलब हर चैप्टर वाइज मैं डिस्कस करने वाली हूँ। ज़्यादा आपका समय मैं बर्बाद नहीं करूंगी because मुझे पता है यार आप लोगों का समय बहुत कीमती है। तो मैं एकदम शुरुआत करने वाली हूँ, चैप्टर वाइज आपको बताने वाली हूँ कि आपका क्या क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है। और प्लीज बुक वगैरह खोल के बैठ जाइए या नोटबुक में वहाँ मेंशन कर लीजिए, या बुक में अगर आप कर रहे हो तो ज़रूर मेंशन कर लीजिए कि भाई मेरा ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये तो मुझे करके जाना ही जाना है, और सच में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। करें शुरुआत, तो समय बर्बाद ना करते हुए शुरुआत करते हैं। चलिए जी बेटा, सो शुरुआत करते हैं बेटा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से। चलिए जी, तो आपको पहले देख लो माइक्रो इकोनॉमिक्स और स्टैटिस्टिक्स दोनों के ही मैं आज इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करने वाली हूँ। सो सबसे पहला और सबसे important question chapter number 1 micro economics में शुरू कर रही हूँ एंड then मैं स्टैटिस्टिक्स पे आऊंगी। तो जो सबसे पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है आपके एग्जाम के लिए वो है what is economy या इकोनॉमिक्स। एक नंबर की डेफिनेशन में पूछ लिया जाता है इकोनॉमी या इकोनॉमिक्स क्या है, ठीक है। What are the central problems of an economy at micro level, कि भाई क्या क्या प्रॉब्लम्स आती है माइक्रो लेवल पे, सेंट्रल प्रॉब्लम्स क्या है। अच्छा सुनिए, सिर्फ ये नहीं, आपको सॉल्यूशन भी बताऊंगी कि बेटा इसको करना कैसे, पेपर में अटेम्प्ट कैसे करना है वो भी बताऊंगी। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है चैप्टर नंबर 1 का। अगर आपको पता हो इंट्रोडक्शन जो चैप्टर है वो आपका 4 नंबर का आएगा, उसमें से जनरली 1 नंबर का एमसीक्यू बनता है और 3 नंबर की कोई भी थ्योरी का क्वेश्चन डाल देता है, वो कोई भी थ्योरी का क्वेश्चन डाल देता है। तो 3 नंबर के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सेंट्रल प्रॉब्लम्स को जरूर अच्छे से कर दीजिएगा। 12th का भी करवा देंगे बेटा, जरूर कराएंगे, ठीक है। तो आपको लिखना क्या है, ध्यान से समझिए। अगर इकोनॉमी की डेफिनेशन पूछी है तो इकोनॉमी की डेफिनेशन लिखना, इकोनॉमिक्स की डेफिनेशन पूछी है, अगर इकोनॉमिक्स की डेफिनेशन पूछी है तो इकोनॉमिक्स की सबसे पहले डेफिनेशन लिखना, उसके बाद सेंट्रल प्रॉब्लम पे आना। कौन कौन सी सेंट्रल प्रॉब्लम्स है, what to produce, how to produce, for whom to produce, बनाए क्या, ठीक है, कौन से गुड्स बनाए, how to produce कैसे बनाए, कौन सी टेक्नोलॉजी को यूज करके बनाए, लेबर इंटेंसिव टेक्नोलॉजी यूज करे, कैपिटल इंटेंसिव टेक्नोलॉजी यूज करे, और तीसरा इसमें लिखने ना हुम टू प्रोड्यूस, किसके लिए बनाए। तो बस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हो यहाँ पे, ठीक है। और आपको ये बताऊंगी कि पेपर में अटेम्प्ट आपको कैसे करना है। पहला क्वेश्चन ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छे से कर जाना। दूसरा क्वेश्चन जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट आता है, दूसरा क्वेश्चन जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है वो ये है, what is PPC. PPC की डेफिनेशन अच्छे से कर जाना कि पीपीसी क्या है। दूसरा, explain two properties of PPC. Properties अच्छे से कर जाना दोनों प्रॉपर्टीज। पहली प्रॉपर्टी क्या है, पीपीसी आपकी डाउनवर्ड स्लोपिंग होती है। दूसरी प्रॉपर्टी क्या है, पीपीसी कनकेव शेप की होती है। ये होती है आपकी पीपीसी कनकेव शेप की होती है। क्यों कनकेव शेप की होती है, इसके रीजंस अच्छे से कर जाना। परसों पेपर है तो ये क्वेश्चन अच्छे से कर जाना, देवी सोनी, डेविल सोनी, ठीक है। पीडीएफ कहाँ मिलेगी आपको, ये टेलीग्राम पे मिल जाएगी। पहले सिमिल एवरीडे आप प्लीज एक बार यहाँ पे ध्यान दीजिए, उसके बाद पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी, ठीक है। और पेपर में अगर ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कई बार दूसरे तरीके से क्वेश्चन आ जाता है, ध्यान से समझना और क्या क्या तरीके क्वेश्चंस के आने के। What is PPC, PPC क्या है, इसको एक्सप्लेन करो with the help of illustration या डायग्राम। इलस्ट्रेशन मतलब टेबल या डायग्राम की सहायता से कोई भी एक चीज पूछ सकता है। Explain with the help of illustration पूछ सकता है या explain with the help of diagram पूछ सकता है, ठीक है। तो यहां से क्वेश्चन आ जाता है, या क्वेश्चन आ जाता है what is PPC, why PPC is concave to origin, concave to the origin, क्यों वो कंकेव होता है ओरिजिन से, खाली प्रॉपर्टी पूछ ली उसने, तो ये अच्छे से कर जाना। या पूछ लेता है what is PPC, why PPC is always downward sloping, downward sloping. तो बेटा ये तरीके के क्वेश्चन अच्छे से कर जाना पेपर में कि भाई पीपीसी क्या है, अच्छे से डेफिनेशन कर जाना। टेबल पूछिए तो अच्छे से टेबल बनाना, और सिर्फ बनाना नहीं, टेबल को एक्सप्लेन भी, न्यूमेरिकल भी बताऊंगी, एक एक चैप्टर करके करेंगे ना। आप सोचो एकदम सीधा पहुंच जाए तो नहीं पहुंच सकते, एक एक चैप्टर करके करेंगे। Thank you so much serious education बेटा, ठीक है। अब आ जी मैम मेरा नाम ले लो तीन बार, कृष्णा रवानी, कृष्णा रवानी एंड कृष्णा रवानी जी। अब प्लीज ध्यान से सुन लीजिए, एक एक चैप्टर करके बता रही हूँ कि क्या क्या इंपॉर्टेंट है। समय बर्बाद नहीं करते, आपका भी समय कीमती है यार, जल्दी से करते हैं क्योंकि काफी सारे क्वेश्चंस करने हैं, ठीक है। तो पीपीसी क्या है, उसकी टेबल, उसका डायग्राम पीपीसी का अच्छे से कर जाना, उसकी प्रॉपर्टीज जो है पीपीसी की बेटा अच्छे से कर जाना, दोनों प्रॉपर्टीज को बेटा अच्छे से कर जाना। इसके बाद आ रहे हैं भाई एमसीक्यूज भी करेंगे यार, क्यों टेंशन ले रहे हो प्लीज, ठीक है। अब अगला जो क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है बेटा, वो है आपका पीपीसी की शिफ्टिंग या रोटेशन पर। पीपीसी की शिफ्टिंग या रोटेशन पे क्वेश्चन आ जाता है। क्वेश्चन नंबर 1 अगर आप देखो, आप मुझे अब आप बताइए, ज्यादा बातचीत हो रही है ना, कल एग्जाम है तो प्लीज ध्यान दीजिए। पहला क्वेश्चन बताइए, पीपीसी पे क्या इफेक्ट पड़ेगा। पहला question, due to massive unemployment in the economy, government has started some employment generation schemes. तो बताइए इससे पीपीसी पे कुछ इंपैक्ट पड़ेगा, पीपीसी कुछ शिफ्ट होगी या नहीं होगी? हॉट्स भी करेंगे यार, आप क्यों टेंशन ले रहे हो। बहुत बढ़िया ग्रो अप, बहुत ही बढ़िया, बहुत बढ़िया कशिश, बिल्कुल। पहला जो क्वेश्चन है, पीपीसी पे कोई भी इंपैक्ट नहीं पड़ेगा। देखो भाई, पहले क्या था, मैसिव अनएम्प्लॉयमेंट थी, यानी अंडर यूटिलाइजेशन हो रहा था रिसोर्सेज का। अब गवर्नमेंट ने कुछ एक्शंस लिए, गवर्नमेंट ने क्या किया, कुछ एक्शंस लिए और एम्प्लॉयमेंट को जनरेट किया। इससे क्या होगा, अब रिसोर्सेज का अच्छे से यूज हो रहा है। अब रिसोर्सेज का बेटा अच्छे से यूज हो रहा है, तो अब रिसोर्सेज का अगर अच्छे से यूज हो रहा है तो यानी फुल्ली एंड एफिशिएंटली यूज हो रहा है रिसोर्सेज का, फुल्ली एंड एफिशिएंटली यूज हो रहा है ऑफ रिसोर्सेज, तो पीपीसी पे कोई इंपैक्ट नहीं पड़ेगा, no impact on PPC, PPC will not shift, कुछ भी शिफ्ट नहीं होगी। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ो। पहले क्वेश्चन में बोल रहा है कि देश में बहुत बेरोजगारी थी, यानी अंडर यूटिलाइजेशन हो रहा था रिसोर्सेज का। अब गवर्नमेंट ने कुछ स्टेप्स लिए तो इससे क्या हो रहा है, अब अच्छे से यूज हो रहा है रिसोर्सेज का, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन बढ़ा, इससे क्या होगा, फुल्ली एंड एफिशिएंटली यूज होगा रिसोर्सेज में, पीपीसी के ऊपर बनेगा, पीपीसी कोई शिफ्ट नहीं होगी। चलिए जी, पहला पार्ट को इस तरीके से क्वेश्चन पेपर में आ जाते हैं पीपीसी की शिफ्टिंग से रिलेटेड। दूसरा question, the economy has suffered from flood, देश में बाढ़ आ गई, बाढ़ आ गई तो क्या होगा, ऑब्वियसली बात है, बाढ़ आ गई तो कितनी फसलें खराब हुई होगी, है ना, कितनी फसलें खराब हुई होगी, तो देश में प्रोडक्शन कम हो रही है। अब देश में प्रोडक्शन जो है कम हो रही है तो पीपीसी क्या होगी, लेफ्टवर्ड शिफ्ट होगी फ्रॉम AB से A1 B1, ठीक है, तो लेफ्टवर्ड शिफ्ट होगी, इसको इस तरीके से क्वेश्चन कर लेना। तीसरा question, government is encouraging FDI, देश में एफडीआई बढ़ी, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आई। फॉरेन एंड डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट क्या होता है, बाहर के लोग हमारे देश में पैसा लगा रहे हैं। अब देश में पैसा आ रहा है, देश में पैसा आ रहा है तो देश में प्रोडक्शन बढ़ेगी, और बढ़ेगी तो पीपीसी कहाँ शिफ्ट होएगी, राइटवर्ड शिफ्ट होएगी बेटा, कहाँ शिफ्ट होएगी, rightward. PPC will shift rightward from AB से A1 B1, rightward shift होगी, राइटवर्ड शिफ्ट होगी पीपीसी। यहाँ लेफ्टवर्ड शिफ्ट हुई थी पीपीसी, लेफ्टवर्ड शिफ्ट।
चलिए last question, the economy is facing from the problem of depression. What is depression? Yes, बहुत ही बढ़िया आरिवू जी, बहुत बढ़िया। अच्छा, फोर्थ का आंसर भी बता दिया बच्चों ने, बिल्कुल सही जवाब है। तो इकोनॉमी में डिप्रेशन है, डिप्रेशन मतलब देश बिल्कुल मंदा पड़ चुका है, देश में एकदम मंदी है, मंदी है, लोगों प्रोडक्शन नहीं हो रही देश में, देश में लोगों के पास काम नहीं है, पैसा नहीं है, गरीबी बहुत है देश में, मंदी पड़ चुकी है देश में। अगर देश में मंदी है यानी देश में लोगों की डिमांड नहीं है, देश में कोई प्रोडक्शन नहीं हो रही, बहुत कम प्रोडक्शन हो रही है, तो इससे पीपीसी क्या हो जाएगी, लेफ्टवर्ड शिफ्ट हो जाएगी फ्रॉम A1 AB से A1 B1, leftward shift हो जाएगी पीपीसी। तो इस तरीके के क्वेश्चंस को अच्छे से कर जाना, ठीक है, आसान से है, बस इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजों पे ही मैं ध्यान दे रही हूँ, ठीक है बेटा। ओके कृष्णा जी, चलिए जी, कोई बात नहीं कृष्णा, लेकिन माइक्रो तो होगी I guess. अच्छा स्टैटिस्टिक्स और वो है, समझ गए, कोई ना। हसानेन जी लव you बेटा। चलिए जी अब आगे आ जाइए बेटा, एक बार क्वेश्चन पे, एमसीक्यू का क्वेश्चन है, अब ध्यान से समझिए। इस पहले चैप्टर में अगर मैं बात करूं, बड़े ध्यान से समझना, इस क्वेश्चन पे अभी हम चलते हैं। पीपीसी का इंपॉर्टेंट आता है, सेंट्रल प्रॉब्लम्स को अच्छे से कर जाना, बाकी एमसीक्यू पॉइंट ऑफ व्यू से और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं, बताऊंगी वो कौन कौन से बनते हैं। चलिए जी, लेकिन इससे पहले आप इसको जवाब दीजिए। स्टार्ट करती हूँ मैं पोल आपका, आपको समय दे दिया गया है 30 सेकंड का। क्वेश्चन को अच्छे से पहले रीड करिए, क्वेश्चन को पहले अच्छे से रीड करिए। Which of the following conclusion is true, जो सही है, about the statement that government should take some steps to control inflation. Government को यानी हमारे देश की सरकार को कुछ कदम उठाने चाहिए, शुड है, ताकि महंगाई को कंट्रोल किया जा सके। तो क्या आएगा option? Option number A, B, C, D. Positive, normative दोनों है या कोई भी नहीं? बिल्कुल सही, सबका जवाब। पहले तो यार सबके लिए तालियां बनती है, बिल्कुल बेटा। So option number B is the correct answer. Positive जो है वो प्रेजेंट की बात करता है, नॉर्मेटिव फ्यूचर की बात करी जाती है, फ्यूचर की बात करी जाती है। और यहाँ क्या है, शुड है, स्पेशली वर्ड क्या है, शुड, कि क्या करना चाहिए ताकि हो सके कंट्रोल, should, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी जो है करेक्ट आंसर है। तो कोई नहीं, एक आपके लिए मैं लेके आई थी तो मैंने सोचा बीच में आपका डालते हैं इंटरेस्ट बनाने के लिए। अरे वाह भाई, 100%, बहुत ही बढ़िया। Vibhash Thakur, Rani Kumari, Rohan, Apoorva Dutta, Shilpa, chocolate queen, Srishti Saini, Anjali Soraut, grow up, Anjali, Aakriti Sodani and बहुत सारे, बहुत सारे बच्चे हैं। चलिए जी, तो बहुत ही बढ़िया।
ये इस तरीके के क्वेश्चंस कर लेना। तो आप ध्यान से समझिए, चैप्टर नंबर 1 में एमसीक्यू के लिए क्या क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और कहां से आते हैं, जल्दी जल्दी देखिए। माइक्रो और मैक्रो के एग्जाम्पल्स को अच्छे से पढ़ जाना, माइक्रो मैक्रो के एग्जाम्पल अच्छे से पढ़ जाना। यहां से बेटा, ma'am this question is from which chapter, बेटा आपका चैप्टर नंबर 1 से है, पॉजिटिव और नॉर्मेटिव इकोनॉमिक्स से। अब ध्यान से समझिए बेटा, माइक्रो मैक्रो के एग्जाम्पल अच्छे से पढ़ जाना। यहां से बेटा आपका एमसीक्यू का क्वेश्चन आ जाता है कि एग्जाम्पल जैसे मैं देती हूँ, मार्केट डिमांड क्या है, माइक्रो इकोनॉमिक्स है, मैक्रो इकोनॉमिक्स है, दोनों है या नन ऑफ अबव। इस तरीके के क्वेश्चंस को अच्छे से कर जाना। दूसरा, पॉजिटिव और नॉर्मेटिव इकोनॉमिक्स एमसीक्यू के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन दिया भी है मैंने। तीसरा, difference between social economy, market economy, mixed economy, यहां से कर जाना। क्वेश्चन इस तरीके से आते हैं, ऐसी कौन सी इकोनॉमी है जिसमें सारे डिसीजन गवर्नमेंट लेती है, तो आप बताना सोशल इकोनॉमी। ऐसी कौन सी इकोनॉमी है जिसमें सारे डिसीजन मार्केट फोर्सेस और डिमांड एंड सप्लाई के बेसिस पे लिए जाते हैं, मार्केट इकोनॉमी। ऐसी कौन सी इकोनॉमी है जिसमें सारे डिसीजन दोनों के द्वारा लिए जाते हैं, गवर्नमेंट और इंडिविजुअल दोनों का रोल है, कौन सी है, मिक्स इकोनॉमी। तो यहां से बेटा अच्छे से कर लीजिएगा, यहां से एमसीक्यू इंपॉर्टेंट है, अच्छे से इसको प्रिपेयर कर लीजिएगा। इसलिए आपको देखो अब मैं कितने एमसीक्यूज ले आऊंगी, लेकिन मुझे हर एक चीज के इंपॉर्टेंट बताना है कि थ्योरी पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए क्या इंपॉर्टेंट है और एमसीक्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या इंपॉर्टेंट है। चलिए जी, अब आ जाओ चैप्टर नंबर 2, साथ के साथ बता रही हूँ, फिर बारी बारी मत पूछना मैम कौन से चैप्टर्स आ रहे हो। चैप्टर नंबर 1 हमने कर लिया, बहुत बहुत शुक्रिया कृष्णा रवानी जी, ठीक है, चलिए जी बहुत बहुत शुक्रिया। अब ध्यान से समझिए बेटा, चैप्टर नंबर 2 माइक्रो इकोनॉमिक्स का यूटिलिटी वाले चैप्टर पे आ रही हूँ, क्या क्या इंपॉर्टेंट है। ये वाला क्वेश्चन 3 नंबर के उसमें आ जाता है, एक्सप्लेन करो law of diminishing marginal utility, ठीक है। तो भाई एक्सप्लेन करोगे कि law of diminishing marginal utility होता क्या है और उसकी अजम्पशंस क्या है, दो अजम्पशंस है, 3 नंबर का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब ध्यान से समझिए, एमसीक्यू के लिए यहाँ से एक क्वेश्चन आता है, ध्यान से समझ लेना, सीयूटी के लिए भी इंपॉर्टेंट चीजें बता रही हूँ, इसके डिफरेंट डिफरेंट नाम जरूर पढ़ लेना। एमसीक्यू में एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है यहाँ से, गोसन जी का पहला लॉ कौन सा है, गोसन जी का पहला लॉ कौन सा है, तो वो कौन सा है आपका law of diminishing marginal utility. ये सारे नेम्स बेटा अच्छे से पढ़ लेना, यहां से क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है। 3 नंबर का मीनिंग लिखोगे 1 मार्क्स का मिलेगा और 2 नंबर की इसकी अजम्पशंस लिखोगे और क्वेश्चन आपका पक्का। आप ध्यान से समझिए, नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, अब इन तीनों में से एक क्वेश्चन आपके पेपर में गारंटेड आएगा, इन तीनों में से एक क्वेश्चन आपके पेपर में आता है।
ध्यान से समझिए कौन सा क्वेश्चन। सबसे पहले what is consumer equilibrium? Consumer equilibrium है क्या? How consumer get equilibrium when he purchases a single commodity. Single commodity वाला आपको केस बताना है इसमें। सिंगल कमोडिटी वो परचेज कर रहा है तो कंज्यूमर कब इक्विलिब्रियम में होगा, इस तरीके का एक क्वेश्चन आ जाता है। चैप्टर नंबर 2 यूटिलिटी का है, यूटिलिटी चैप्टर से है, स्पेशली मेंशन किया हुआ है यूज यूटिलिटी एनालिसिस, या फिर और में इसलिए क्योंकि इन तीनों में से एक क्वेश्चन पेपर में आता है। What is consumer equilibrium? Consumer equilibrium होता क्या है? How a consumer get equilibrium when he purchases two or several commodity case वाला आ गया, जिसमें दो कमोडिटी वाला आपको बताना है। MUX divided by में PX, MUY divided by में PY equal to MUM। ये वाला आपको बताना है कि ये वाला केस आ जाए तो आपको कैसे लिखना है। अभी बताऊंगी पेपर में लिखना कैसे, घबराइए मत मैम पेपर में लिखे कैसे तो बताऊंगी, ठीक है। नेक्स्ट, ये आपका इनडिफरेंस कर्व चैप्टर में से, इनडिफरेंस कर्व चैप्टर में से क्वेश्चन है। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए। What is consumer equilibrium? Consumer equilibrium क्या होता है? दो कंडीशंस बताओ आईसी कर्व एनालिसिस की, दो कंडीशंस क्या है, वो वाला क्वेश्चन है, ठीक है जी। तो अब लिखना कैसे, अगर पहला क्वेश्चन आ गया, इन तीनों में से एक क्वेश्चन मान के चलो एग्जाम में 100% आता है, 90% 99% तो मान के चलो आएगा, ठीक है। पहला क्वेश्चन अगर आ गया सिंगल कमोडिटी में, तो सबसे पहले मीनिंग लिखोगे कंज्यूमर इक्विलिब्रियम का। उसके बाद एक कमोडिटी की क्या होती है आपकी, ये वाला इसको एक्सप्लेन करोगे, ठीक है। टेबल बनाओगे, टेबल को एक्सप्लेन करोगे, डायग्राम बनाओगे, डायग्राम को एक्सप्लेन करोगे, इसकी एजम्पशंस और इसकी वॉयलेशंस को अच्छे से करके जाना, अच्छे से अच्छे से कहते हैं ना, अच्छे से करके जाना। इन तीनों में से एक क्वेश्चन पेपर में आएगा। अब टीचर आपको इतना हिंट देगा ना कि बेटा इन तीनों में से एक क्वेश्चन करके जाना, तो आपको इतना भी बता रही हूँ कि बेटा लिखना क्या है पेपर में, ठीक है, हर एक चीज। और वॉयलेशंस तो भाई यूटिलिटी के ऐसे घोल के जाना ना, दिमाग में घोल लेना बहुत इंपॉर्टेंट है। वॉयलेशन से होट्स के क्वेश्चन भी आते हैं जो मैं करवाऊंगी, ठीक है। चलिए जी, अब अगर टू और मोर कमोडिटी केस का आ गया तो पहले तो इसके डिफरेंट नाम पढ़ लो, कई बार दूसरे नामों से आ जाता है और हमारा घोलमोल हो जाता है, दूसरे नाम भी पढ़ लीजिए। पहला equi marginal utility, law of substitution, law of maximum satisfaction या फिर गोसन जी का सेकंड लॉ। ये दो नाम सबसे इंपॉर्टेंट है, इक्वी मार्जिनल वाला और गोसन जी सेकंड लॉ। एमसीक्यू के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, स्टार मार्क कर दीजिए, नोट्स लिख रहे हो तो साथ के साथ लिख लो। गोसन जी का सेकंड लॉ कौन सा है, तो पता होना चाहिए कौन सा है second law in case of two or more commodity वाला। गोसन जी का पहला लॉ है law of diminishing marginal utility, दूसरा लॉ कौन सा है, ये वाला। अच्छे से कर जाना, एमसीक्यू के लिए इंपॉर्टेंट डाल देता है टीचर। चलिए तो एक बार मीनिंग लिखोगे कंज्यूमर इक्विलिब्रियम का, दो कमोडिटी केस है तो ये एक्सप्लेन करोगे इसको, टेबल बनाओगे, टेबल एक्सप्लेन करोगे, इसमें डायग्राम नहीं है, एजम्पशंस और इसकी वॉयलेशंस घोल के पी जाना इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए, ठीक है, घोल के पी जाना। तीसरा क्वेश्चन क्या है, आईसी कर्व वाला। आईसी कर्व वाला ध्यान से समझिए, आईसी कर्व में क्या लिखोगे, आईसी कर्व वाला क्वेश्चन आ जाए। तीसरा क्वेश्चन कंज्यूमर इक्विलिब्रियम का मतलब लिखोगे, ठीक है। दो कंडीशंस क्या आईसी कर्व की, एक तो पहली ये कंडीशन होनी चाहिए, दूसरी कंडीशन, अच्छा इसके साथ के साथ वॉयलेशन भी, और दूसरा आपका MRS XY क्या होना चाहिए, डिमिनिशिंग होना चाहिए। डायग्राम बनाओगे, डायग्राम को एक्सप्लेन भी करोगे, पेपर में नंबर नहीं मिलेंगे वरना, ठीक है, ठीक है, अच्छे से समझ आया। तो ये बेटा अच्छे से क्वेश्चंस कर लेना, इन तीन क्वेश्चन में से आपके एग्जाम में एक क्वेश्चन आने वाला है, फिर मत बोलना कि मैम हम करके नहीं गए छोड़ के चले गए, तो ये अच्छे से कर लेना ये तीन क्वेश्चन। अब वॉयलेशंस जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, चलिए जी आप मुझे बताना, वॉयलेशंस पे एक क्वेश्चन डाल रही हूँ मैं, अब आप मुझे बताना वॉयलेशंस के क्वेश्चंस डाल रही हूँ, होट्स क्वेश्चन यूटिलिटी चैप्टर के वॉयलेशंस के ऊपर अच्छे से क्वेश्चन को रीड करो पहले और फिर मुझे बताना। क्वेश्चन देखिए, how will you as a consumer react to a situation जब प्राइस गिर जाए and your state of equilibrium is disturbed. Disturbed की बात करी गई है, डिस्टर्ब का मतलब क्या है कि ऐसा क्या हुआ कि इक्विलिब्रियम डिस्टर्ब हो गया। डिस्टर्ब मतलब इक्वल नहीं, इक्वल ही है, ठीक है। For the consumption of good X, सिर्फ एक ही गुड की बात करी गई है, सिर्फ एक ही गुड। अब एक ही गुड की बात करिए, एक ही कमोडिटी की बात करिए, तो एक कमोडिटी की बात करिए तो मतलब इक्वेशन क्या है आपकी, ये वाली होगी, एक ही कमोडिटी है, एक ही कमोडिटी है। अब डिस्टर्ब हो गई, डिस्टर्ब मतलब इक्वल नहीं आ रही, प्राइस गिर गया। अब आप खुद सोचो, गिर गया, सस्ता हो गया, सस्ता हो गया तो वो चीज आपको ज्यादा सेटिस्फाई करेगी, सस्ता हो गया तो वो चीज आपको क्या करेगी, ज्यादा सेटिस्फाई करेगी। इस केस में कंज्यूमर कंजम्पशन को बढ़ाएगा कि कम करेगा? जल्दी जल्दी बताइए मुझे इसका आंसर। कृष्णा जी आंसर बता दीजिए, ठीक है। अब बताइए भाई, इस सिचुएशन में कंज्यूमर को जब सेटिस्फेक्शन ज्यादा मिल रही है तो इस केस में कंज्यूमर क्या करेगा, कंजम्पशन को बढ़ाएगा कि कम करेगा? अरे सेटिस्फेक्शन ज्यादा मिल रही है, मजा आ रहा है खाने में, सेटिस्फाई हो रहा हूं मैं, तो भाई क्या करूंगा? ऑब्वियस सी बात है, जब जो चीज मुझे पसंद आ रही है वो मुझे सेटिस्फाई कर रही है। मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ एक्स मतलब क्या है, additional satisfaction from good X. आपको अगर सेटिस्फेक्शन ज्यादा मिल रही है और खर्च कम रहे हो, सेटिस्फेक्शन ज्यादा मिल रही है, तो आप क्या करोगे, इंक्रीज करोगे कंजम्पशन को, ठीक है। और जैसे जैसे आप उसको खाओगे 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 तो उससे मिलने वाला सेटिस्फेक्शन क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो सेटिस्फेक्शन उससे मिलने वाला क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। और सेटिस्फेक्शन क्यों कम हो जाएगा, because of law of diminishing marginal utility. और वापस आप कहाँ पे आ जाओगे, इस सिचुएशन पे आ जाओगे। इस तरीके के क्वेश्चंस को कर जाना इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है जी। दूसरा क्वेश्चन एक बार देख लीजिए, वैसे ही ये जल्दी से दो क्वेश्चंस करिए। क्वेश्चन है, how is equilibrium of the consumer affected when MUM happens to rise. MUM बढ़ रहा है और प्राइस जो है वो आपका कांस्टेंट है। एक ही गुड की बात करी गई है, एक ही गुड की बात करी गई, ठीक है। अब बोल रहा है MUM happens to rise, rise मतलब ये वाली सिचुएशन, इसका मतलब क्या हुआ, ये गुड आपको कम सेटिस्फाई कर रहा है, सेटिस्फेक्शन आपको कम मिल रही है। अब कोई चीज आपको अगर सेटिस्फाई ही नहीं कर रहा तो आप उसको क्यों कंज्यूम करोगे, तो आप इसकी कंजम्पशन को क्या कर दोगे, कम कर दोगे। जैसे जैसे मैं उसकी कंजम्पशन कम करूंगा कम करूंगा कम करूंगा कम करूंगा, कम खा रहा, तो उससे मिलने वाला सेटिस्फेक्शन क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। तो सेटिस्फेक्शन क्यों हो जाएगा, बढ़ जाएगा। क्यों बढ़ जाएगा, because law कहता है, कौन सा लॉ कहता है, law of diminishing marginal utility कहता है। और जैसे जैसे मैं इसकी कंजम्पशन कम करूंगा तो फिर आप वापस इस सिचुएशन पे आ जाओगे और आपकी इक्विलिब्रियम की सिचुएशन वापस से रीस्टोर हो जाएगी। तो इस तरीके के क्वेश्चंस को कर लेना, ठीक है, इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। वॉयलेशंस को अच्छे से घोल के पी जाना, किसी भी तरीके से क्वेश्चन आ सकता है कि आपकी इक्विलिब्रियम डिस्टर्ब होगी तो आप उसको कैसे ठीक करोगे, तो अच्छे से वॉयलेशन को घोल के पी जाना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, लास्ट क्वेश्चन को एक बार देख लीजिए। Price of coffee rises while price of tea remain constant. Price of coffee जो है बढ़ गई, मान लो कॉफी को मैं गुड एक्स ले लेती हूँ और टी को मैं ले लेती हूँ मान लो गुड वाई, ठीक है। How would the consumer react to the situation to restore his equilibrium? Use the law of equi-marginal utility. Law of equi-marginal utility का मतलब क्या है, in case of two commodity आपको यूज करना है, दो कमोडिटी वाला। अच्छा, सिचुएशन होती क्या है इक्विलिब्रियम में, कब आता है दो कमोडिटी में, जब ये दोनों इक्वल हो, ठीक है, जब ये दोनों इक्वल हो। गुड एक्स का ले लिया, गुड वाई का। अब बोल रहा है कॉफी का प्राइस बढ़ गया, अब कॉफी महंगी होगी, अब कॉफी महंगी होगी तो कॉफी कम सेटिस्फाई करेगी। चाय के प्राइस में कोई रेट नहीं बढ़ा, चाय का प्राइस कांस्टेंट है, लेकिन कॉफी महंगी होगी तो कॉफी कम सेटिस्फाई करेगी, सेटिस्फेक्शन इससे कम मिलेगी। तो बताइए बताइए, गुड एक्स की कंजम्पशन को बढ़ाओगे कि गुड वाई की कंजम्पशन को बढ़ाओगे?
कृष्णा जी बिल्कुल पढ़ाया है, रिवाइज कर लीजिएगा अच्छे से, ठीक है। तो इस केस में बताइए, गुड एक्स आपको कम सेटिस्फाई कर रहा है, गुड वाई आपको ज्यादा सेटिस्फाई, तो जो चीज आपको ज्यादा सेटिस्फाई करेगी तो आप गुड वाई की, ये मुझे ज्यादा सेटिस्फाई कर रहा है तो मैं गुड वाई की कंजम्पशन को बढ़ाऊंगा, और गुड एक्स मुझे कम सेटिस्फाई कर रहे हैं तो या तो मैं गुड एक्स की कंजम्पशन को कम करूंगा। आप इन दोनों में से एक चीज कर लेना। अब जैसे जैसे मैं गुड वाई की कंजम्पशन को बढ़ा रहा हूँ, खा रहा हूँ, खा रहा हूँ, खा रहा हूँ, खा रहा हूँ, तो उससे मिलने वाली सेटिस्फेक्शन क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, ठीक है। उसकी कंजम्पशन बढ़ा रहा हूँ तो इससे मिलने वाला सेटिस्फेक्शन कम, क्यों कम हो जाएगा, क्योंकि लॉ कहता है, कौन सा लॉ कहता है, law of diminishing marginal utility. और आप तब तक कंजम्पशन को बढ़ाओगे जब तक आप वापस इस सिचुएशन पे ना आ जाओ, ठीक है। तो इस तरीके के क्वेश्चन को कर लेना, होर्स के क्वेश्चन के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फॉर your exam, ठीक है, ओके। चलिए जी, अब आ जाओ इंडिफरेंस कर्व के चैप्टर पे। चलिए जी, हमने अब क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भी कर ली है कि किस तरीके के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में वायलेशन से आ जाते हैं। अब आ जाओ प्लीज, अब ध्यान से समझना। Thank you Krishna. चलिए जी, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है बेटा? नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका इंडिफरेंस कर्व चैप्टर से। क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। What is indifference curve? Write any three properties of indifference curve. अब ऐसा नहीं है कि खाली तीन प्रॉपर्टीज पढ़ जाओ, प्रॉपर्टीज सारे पढ़ के जाने, क्योंकि कई बार क्वेश्चन घुमा देते हैं। What is indifference curve? Why indifference curve is always convex to origin, या why indifference curve is always downward sloping, why indifference curve जो है does not touches x axis and y axis, why indifference curve does not intersect each other, why higher the IC curve higher the level of satisfaction. तो ये सारी की सारी प्रॉपर्टीज को घोल के पी जाना, मैंने बहुत अच्छे से समझाया हुआ है इंडिफरेंस कर्व चैप्टर की, यूटिलिटी वाले चैप्टर की। रिसेंटली आपके पास वीडियोस भी आई होंगी यूट्यूब पे, अदरवाइज आप लास्ट ईयर वाले पेस कॉमर्स की जो है वो भी देख सकते हो, इस साल भी आई है, उसको अच्छे से पढ़ जाना। मैंने बहुत अच्छे से प्रॉपर्टी समझाई है, मीनिंग इंडिफरेंस कर्व का, प्रॉपर्टी सारी अच्छे से कर जाना। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, पेपर में एक क्वेश्चन आता है, ठीक है। बजट लाइन बजट सेट का क्वेश्चन कर जाना, डिफरेंस। बजट लाइन क्या होता है, बजट सेट क्या होता है, बजट लाइन क्या होता है, बजट लाइन क्या होता है, बजट सेट क्या होता है, और इसकी इक्वेशन इसमें क्या है। बजट लाइन में the consumer is spending his entire income, दो गुड को खरीदने में सारा स्पेंड करता है ना, तो इसकी इक्वेशन क्या होती है, ठीक है, इसकी इक्वेशन क्या होती है, he spending his entire income, ठीक है जी। बजट सेट में उसके पास चॉइस है whether he want to spend his entire income और नॉट, तो इसकी इक्वेशन अच्छे से कर जाना, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। इन दोनों का डिफरेंस इक्वल भी हो सकता है और इनकम ज्यादा भी हो सकती है। ये क्वेश्चन अच्छे से कर जाना, बजट लाइन बजट सेट का क्वेश्चन अच्छे से एग्जाम में। अब आ जाओ एमसीक्यू के लिए इंपॉर्टेंट, आईसी कर्व से एमसीक्यू का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्लीज ध्यान से समझ लेना।
बिल्कुल कर लीजिए, अगर आपका कुछ भी रह गया तो आप कर सकते हो। अब ध्यान से समझिए, एमसीक्यू का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ध्यान से समझिए। कार्डिनल एनालिसिस में से आ जाता है, cardinal analysis is given by dash दे देता है, तो आपको ऑप्शन दे देता है professor Alfred Marshall, professor J.R. Hicks, तीसरा कोई भी दे देगा, चौथा कोई भी नाम दे देगा। तो आपको पता होना चाहिए cardinal analysis is given by Alfred Marshall और ordinal analysis is given by professor J.R. Hicks. दूसरा, एक तो यहाँ से एमसीक्यू आता है, दूसरा एमसीक्यू इस पॉइंट से आता है, कार्डिनल एनालिसिस क्या होता है, जहां पे सेटिस्फेक्शन को, यूटिलिटी को मेजर किया जाता है नंबर्स की फॉर्म में, और यहाँ पे यूटिलिटी को मेजर किया जाता है रैंक्स और प्रेफरेंस की फॉर्म में। तो यहाँ से बेटा आपका एमसीक्यू का क्वेश्चन आ जाता है फॉर your exam. अच्छे से कर जाना एमसीक्यू के लिए, ठीक है, अच्छे से कर जाना। चलिए डिफरेंस कर जाना। अब आ रहे, अब बड़े ध्यान से समझिए, डिमांड और सप्लाई में से हमेशा एक क्वेश्चन आता है, ठीक है। टीचर की मर्जी है, डिमांड में से उठा के दे देता है या सप्लाई में से डाल देता है, बिल्कुल रिवर्स है। मतलब एक देर अगर मैं बात करूं तो बिल्कुल रिवर्स है, डिमांड का उल्टा है बिल्कुल सप्लाई वाला। तो ध्यान से समझना, क्वेश्चन आ जाता है, इसलिए मैं डिमांड चैप्टर, डिमांड और सप्लाई दोनों को एक साथ लेके चल रही हूँ। दोनों चैप्टर में से एक क्वेश्चन आ जाता है आपके एग्जाम में, ठीक है। कई बार लॉ ऑफ डिमांड का क्वेश्चन आ जाता है या लॉ ऑफ सप्लाई, इन दोनों में से एक क्वेश्चन आ जाता है। ज्यादा चांसेस लॉ ऑफ डिमांड के हैं, इसको अच्छे से कर जाना। लॉ ऑफ डिमांड होता क्या है, लिखोगे क्या, मीनिंग, इसकी एजम्पशन, टेबल बनाओगे, टेबल को एक्सप्लेन करोगे, डायग्राम बनाओगे एंड then diagram को भी एक्सप्लेन करोगे लॉ ऑफ डिमांड में। वैसे ही लॉ ऑफ सप्लाई में करोगे, मीनिंग, एजम्पशन, टेबल बनाओगे, टेबल को एक्सप्लेन करोगे, डायग्राम बनाओगे एंड then diagram को भी आप एक्सप्लेन करोगे। तो law of demand, law of supply में से एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में जनरली देखा जाता है, ज्यादा चांसेस लॉ ऑफ डिमांड के आने के हैं। अब इतना आपको हिंट दे रहा है टीचर कि बेटा पढ़ जाना, तो भाई पढ़ जाना, घोल के पी जाना। अब ध्यान समझिए, लॉ ऑफ डिमांड के कॉजेज अच्छे से पढ़ जाना। I request each and everybody, law of demand के कॉजेज को अच्छे से पढ़ जाना। इस तरीके से कॉजेज के क्वेश्चन बन जाते हैं। Why more of good is purchase when the price is fall, जब प्राइस फॉल होता है तो क्यों ज्यादा गुड्स को परचेज किया जाता है, यानी कॉजेज पूछ रहे हैं। Why does demand curve downward sloping होती है, डाउनवर्ड का मतलब ही होता है इनवर्स रिलेशनशिप, एक चीज बढ़ती है तो दूसरी चीज कम होती है, यानी प्राइस बढ़ता है तो डिमांड कम होती है और प्राइस कम होता है तो डिमांड ज्यादा होती है। इस पे क्वेश्चन आ जाता है।
Why there is inverse relationship between price and quantity demanded, क्यों इनवर्स रिलेशनशिप, या फिर सीधा कॉजेज ऑफ लोअर डिमांड। तो भाई कॉजेज को अच्छे से पढ़ जाना, ये कुछ पॉइंट्स है आपको बहुत अच्छे से समझाया गया है आपके यूट्यूब पे, मैंने मेरी क्लासेस आप देख लीजिएगा अगर आपको दिक्कत है, या किसी कोई भी टीचर जिसकी समझ आती है उसकी देख लीजिएगा, बट ये अच्छे से कर लेना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, लॉ ऑफ डिमांड के कॉजेज और इसकी एक्सेप्शंस भी मत भूलना। यस बेटा कृष्णा, लॉ ऑफ डिमांड, ठीक है, लॉ ऑफ डिमांड के कॉजेस और इसकी एक्सेप्शंस अच्छे से कर जाना, ठीक है जी। एक्सेप्शंस में आपको आपकी बुक में article of distinction, Giffen goods और ये तीन पॉइंट्स गिवन है, आप ये तीन पॉइंट्स भी कर सकते हो, लेकिन मैंने आपको, अगर आप मेरी वीडियोस देखोगे तो इनके अलावा कुछ तीन पॉइंट्स और भी कराए हैं। तो लॉ ऑफ डिमांड के एक्सेप्शंस कर जाना और लॉ ऑफ सप्लाई की भी एक्सेप्शंस करके जाना। इसके अलावा लॉ ऑफ सप्लाई की भी एक्सेप्शंस मैं दोनों को इकट्ठा ही करा रही हूँ, ठीक है, तो साथ के साथ देख लीजिएगा लॉ ऑफ डिमांड की एक्सेप्शंस और इसका डायग्राम, ठीक है, और इसको एक्सप्लेन करना, और लॉ ऑफ सप्लाई की एक्सेप्शंस भी अच्छे से करके जाना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के लिए। यस बेटा, मैं आपको सारे चैप्टर्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बता रही हूँ। Thank you so much Ayush, ठीक है, ये सब इंपॉर्टेंट है बिल्कुल, डेविल सोनी तभी आपको कराया जा रहा है, ठीक है। डिमांड और सप्लाई को इकट्ठा लेके चल रही हूँ, ये चीजें करके जाना, सब कुछ नहीं लिया, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें जो आपके एग्जाम में देखी जाती है एग्जाम में वही करा रही हूँ, ठीक है, ओके जी। तो ध्यान दीजिए, आपका समय बर्बाद नहीं कर रही हूँ मैं, सिर्फ मैं आपको ये बता रही हूँ कि बेटा क्वेश्चंस कैसे आते हैं और उनके सॉल्यूशंस आपको कैसे लिखने हैं, तभी मैं आपके लिए सॉल्यूशंस लेके आई हूँ अगर आप देखोगे, ठीक है। Next question, movement along demand curve and shift in demand curve, या फिर मूवमेंट अलोंग सप्लाई कर्व या फिर शिफ्ट इन सप्लाई कर्व, इन दोनों में से एक क्वेश्चन, वन क्वेश्चन, ये डिमांड चैप्टर का है और ये सप्लाई चैप्टर का दूसरा वाला, इन दोनों में से भी एक क्वेश्चन पेपर में देखा जाता है। मैंने एग्जाम में आप देखोगे तो बहुत अच्छे से movement along demand curve, shift in demand curve, जिसका दूसरा नेम है change in quantity demanded and change in demand, इसको अच्छे से कर लेना। कई बार ऐसा भी आ जाता है एक्सटेंशन ऑफ डिमांड और इंक्रीज इन डिमांड के बीच में फर्क क्या है, या फिर कॉन्ट्रेक्शन ऑफ डिमांड या डिक्रीज इन डिमांड के बीच में फर्क क्या है, ऐसे भी क्वेश्चन आ जाते हैं। तो बेटा इसको अच्छे से कर लेना, ये सप्लाई वाले चैप्टर की मूवमेंट कराई है, इसको बेटा अच्छे से कर लेना, नोट्स आपको मिल जाएंगे, ठीक है, नोट्स की दिक्कत नहीं है आपको, ठीक है, नोट्स की दिक्कत नहीं है, ये आपको मिल जाएंगे। Thank you so much, ठीक है, ठीक है।
कोई भी बोर्ड का बच्चा हो यार, सीबीएसई हो चाहे कोई भी बोर्ड का बच्चा हो, सबके लिए इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, ठीक है। चलिए जी, चलिए जी, आगे अगर मैं बात करूं जो और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अच्छा इसके अलावा एक तो सब्स्टिट्यूट गुड्स, कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स क्या होता है, इनकी डेफिनेशन अच्छे से कर जाना। इसमें शिफ्ट कैसे शो करते हो सब्स्टिट्यूट में और कॉम्प्लीमेंट्री में, आपको पता है ना शिफ्ट को कैसे शो करते हो, rightward shift, leftward shift. ये भाई कुछ क्वेश्चंस है, इसको देख लो, ये डिमांड चैप्टर की शिफ्टिंग के ऊपर है और ये सप्लाई चैप्टर की शिफ्टिंग के ऊपर है। ये कुछ क्वेश्चंस है, इसको देख जाना। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट भी क्या है वो भी बताऊंगी। प्राइस ऑफ रिलेटेड गुड्स मतलब कॉम्प्लीमेंट्री और सब्स्टिट्यूट गुड्स कैसे अफेक्ट करता है डिमांड पे, इसको स्टार मार्क कर लीजिए, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। सब्स्टिट्यूट और कॉम्प्लीमेंट्री गुड, शिफ्टिंग और शिफ्टिंग वाला जो क्वेश्चन है, इनकम के हिसाब से और डिमांड के बीच में क्या रिलेशन है, इसमें क्या होता है, इनकम को हमेशा नॉर्मल गुड्स और इंफीरियर गुड्स के केस में आप समझाते हो कि इनकम बढ़ने पे नॉर्मल गुड्स की डिमांड बढ़ेगी कि कम होगी, इंफीरियर गुड्स की डिमांड बढ़ेगी कम होगी, डायग्राम के समेत आपको आना चाहिए। नेक्स्ट है favourable and unfavourable change in taste and preference वाला, तो ये आप देखोगे चैप्टर के एंड में आपको मिल जाएगा डिमांड के कुछ शिफ्टिंग के। वैसे ही सप्लाई के, टेक्नोलॉजी के चेंज आने की वजह से सप्लाई कर्व पे क्या चेंज आता है, इनपुट का प्राइस में चेंज आने की वजह से सप्लाई कर्व में क्या चेंज आता है, टैक्स लगा रही है गवर्नमेंट तो उससे सप्लाई कर्व में क्या चेंज आता है, गवर्नमेंट सब्सिडी दे रही है तो सप्लाई कर्व में क्या चेंज आता है, प्राइस ऑफ रिलेटेड गुड्स से सप्लाई में क्या चेंज आता है। ये क्वेश्चन कर जाना इन दोनों में से, ध्यान से पढ़िए प्लीज, इन दोनों में से चाहे डिमांड में से कोई क्वेश्चन उठा के दे सकता है टीचर या सप्लाई में से कोई क्वेश्चन उठा के दे सकता है, एक क्वेश्चन पेपर में आएगा, एक क्वेश्चन पेपर में आएगा डिमांड या सप्लाई में से शिफ्टिंग को जो शो करना है, ज्यादा चांसेस सब्स्टिट्यूट वाले हैं उसको अच्छे से कर जाना, डिमांड में से आ जाता है, ठीक है, ठीक है। चलिए जी आगे आ जाओ न्यूमेरिकल। एक तो इसके फैक्टर्स भी कर लेना, factors affecting elasticity of demand, factors affecting elasticity of supply. 3 number का, 4 नंबर का थ्योरी के लिए भी इंपॉर्टेंट है और एमसीक्यू के लिए भी इंपॉर्टेंट है। इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड फैक्टर्स के जो फैक्टर्स है ना दोनों के, अच्छे से कर जाना, हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, अच्छे से कर जाना। उसके फैक्टर्स पेपर में बेटा देता है टीचर एमसीक्यू में, उसको कर जाना। चलिए जी न्यूमेरिकल्स दोनों चैप्टर के इंपॉर्टेंट है, इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड के भी, इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई के भी, दोनों मेथड से, परसेंटेज मेथड से भी और प्रोपोर्शनेट मेथड से भी अच्छे से कर जाना दोनों में, परसेंटेज और प्रोपोर्शनेट मेथड बहुत इंपॉर्टेंट है। सप्लाई वाले में ज्यादा चांसेस है आने के न्यूमेरिकल, अच्छे से कर जाना, ज्यादा फर्क नहीं है, बस प्लस और माइनस का ही फर्क होता है, सेम ही है रहते हैं एक तरह से, इसको अच्छे से कर जाना इंपॉर्टेंट है।
हाँ बेटा पास क्या, बहुत अच्छे नंबर आएंगे, इंपॉर्टेंट चीजें ही बता रही हूँ, न्यूमेरिकल्स अच्छे से कर जाना। इसी बात पे एक न्यूमेरिकल का क्वेश्चन है, इसको होमवर्क में डालो और इस क्वेश्चन को करके आना। इस क्वेश्चन को होमवर्क में डालो और क्वेश्चन को अटेम्प्ट करो, आंसर इसका ये आएगा, चेक करना कि क्या आपका आंसर आ रहा है डिमांड वाले इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड से, ठीक है। Ma'am if difference between price ceiling and price floor 3 marks का आ गया तो क्या आंसर करें? अभी बताऊंगी आयुष, वेट कर, मार्केट इक्विलिब्रियम में आ रही हूँ। प्राइस सीलिंग क्या होता है, प्राइस फ्लोर क्या होता है, मीनिंग लिखना, डायग्राम बना देना, डायग्राम को एक्सप्लेन करना, इंपैक्ट शो कर देना, हो जाएगा। 3 नंबर का डिफरेंस तो बहुत आसान है। कौन से चैप्टर्स इंपॉर्टेंट है बताती हूँ अभिजीत, अभी बताती हूँ। चलिए जब आगे चलते हैं बेटा जल्दी से, वही मैंने बात करी, दोनों के फैक्टर्स अच्छे से कर जाना, elasticity of demand, elasticity of supply, MCQ के लिए भी इंपॉर्टेंट है और 3 नंबर का थ्योरी के लिए भी इंपॉर्टेंट है, दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन आ जाता है यहाँ से, ठीक है। फैक्टर्स कर लेना, ये आपको पता है इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड के हैं, ये फैक्टर्स आपके इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई के, आपको नोट्स मिल जाएंगे, चेक कर लेना, ये आपके कुछ फैक्टर्स हैं। नेक्स्ट चैप्टर है लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन, ध्यान से समझ लो, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। स्टार मार्क कर लो, 101%, 101% पेपर में ये क्वेश्चन आने वाला है, लिखवा लो ये क्वेश्चन पेपर में टीचर डालेगी, इसको घुमा के कुछ और तरीके से भी डाल सकती है, वो भी बताऊंगी, बट ये क्वेश्चन आएगा ही आएगा। रिटर्न टू अ फैक्टर क्या होता है, लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन क्या होता है, law of diminishing return to a factor, कुछ भी नाम से आए, 4 नंबर के उसमें, 6 नंबर के उसमें, ये क्वेश्चन बेटा आपका बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लिखवा लो, ये क्वेश्चन पेपर में आता ही है, ठीक है। पेपर में लिखना कैसे, पूरा एक्सप्लेन करना, ठीक है, कॉजेज लिखना इंक्रीजिंग रिटर्न के, डिमिनिशिंग रिटर्न के, टेबल बनाना, टेबल को एक्सप्लेन करना, डायग्राम बनाना, डायग्राम को एक्सप्लेन करना, तो जाके ये पेपर में पूरा, अजम्पशंस भी इसको एक्सप्लेन करना, तो जाके पेपर पूरा होगा। अच्छे से कर लेना, बता रही हूँ। Law of diminishing, law of variable proportion वाला क्वेश्चन आपके पेपर में आता है, जिसको रिटर्न टू अ फैक्टर भी बोलते हैं, ठीक है, जिसमें कुछ फैक्टर्स आपके क्या होते हैं वेरिएबल होते हैं, कुछ फैक्टर्स आपके फिक्स्ड होते हैं। बहुत अच्छे से समझा हुआ है मैंने, प्रोडक्शन फंक्शन में चैप्टर है, अच्छे से देख लेना। अगर किसी को इस क्वेश्चन में दिक्कत हो तो जाके सबसे पहले पढ़ लो इस क्वेश्चन को। अच्छा, कई बार इंक्रीजिंग रिटर्न का भी आ जाता है, खाली इंक्रीजिंग रिटर्न या फिर डिमिनिशिंग रिटर्न या फिर नेगेटिव रिटर्न। आपको पता है लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन में 3 स्टेजेस होती है, इंक्रीजिंग, डिमिनिशिंग और नेगेटिव। खाली एक पूछ लिया जा सकता है, तो इस तरीके के क्वेश्चन भी आप कर लीजिएगा। स्टैटिस्टिक्स के फॉर्मूला लर्न नहीं हो पा रहे हैं बेटा, इसकी एक वीडियो आने वाली है एक दो दिन में, आपके पास स्टैटिस्टिक्स के जितने भी फॉर्मूलेज हैं उसकी एक वीडियो आ जाएगी और याद कैसे करने हैं वो बता रखा है दीपांशु, ठीक है।
न्यूमेरिकल में प्रॉब्लम आती है, मार्क्स उसी में कटते हैं, तो प्रैक्टिस करे बेटा। न्यूमेरिकल में अगर इतना इशू है तो भाई प्रैक्टिस कर अच्छे से, जितनी ज़्यादा हाथ से प्रैक्टिस करेगा ना उतनी ज़्यादा बढ़िया हो जाएगी, ठीक है। किस चीज़ में कंफ्यूजन हो रहा है पूछ लीजिए। मोटिवेशन is low, अरे भाई इतना क्यों डर रहे हो, पहले तो डरोगे तो कुछ ही नहीं आना। कॉन्फिडेंट रहो, आता है, अच्छे से रिवाइज करो हर एक टॉपिक को, हो जाएगा। और ये क्वेश्चन को लिख लिख के देख लेना, हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चंस है आपके। अगर मैं बात करूं अब एक चीज प्रोडक्शन वाले चैप्टर से और एक कॉस्ट वाले चैप्टर से आपके होट्स के क्वेश्चन बहुत आते हैं। रिलेशनशिप्स को अच्छे से पढ़ जाना कि भाई एमपी, ये आपका एमपी होता है ना, वेट एमपी, ठीक है, और एपी के बीच में क्या रिलेशन है, ये अच्छे से कर जाना, मैंने करवाया भी हुआ है। ये क्वेश्चंस को बेटा अच्छे से पढ़ जाना कि एमपी और एपी के बीच में क्या रिलेशन है, आ जाता है क्वेश्चन इस तरीके से बनते हैं, ध्यान से समझना कि भाई जब मेरा एमपी बढ़ रहा है, एमपी यहां तक बढ़ रहा है, तो क्या एपी भी बढ़ रहा है? बिल्कुल बढ़ रहा है। ऐसे क्वेश्चंस आते हैं। फिर बोलता है एपी बढ़ रहा है, बिल्कुल बढ़ रहा है। क्वेश्चन दूसरा बनता है कि जब मेरा एपी बढ़ रहा है तो क्या एमपी भी बढ़ रहा है, तो क्या हो गया? नहीं भाई एमपी बढ़ नहीं रहा, because MP achieves its maximum point earlier than AP. इस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं। फिर क्वेश्चन ये आता है कि जब एपी डिक्लाइन हो रहा है तो क्या एमपी भी डिक्लाइन हो रहा है? ट्रू करके लिखोगे, बिल्कुल हो रहा है। चौथा क्वेश्चन बनता है कि जब हमारा एमपी डिक्लाइन हो रहा है तो क्या एपी भी डिक्लाइन हो रहा है? नो, एपी तो अभी स्टिल राइज हो रहा है। तो इस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं। MP can be zero और negative but AP can not be zero और नेगेटिव। तो बेटा यहाँ से अच्छे कर लेना, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है होट्स के क्वेश्चंस को। यहाँ से आपके अगर मैं बात करूं रिलेशनशिप के क्वेश्चन अच्छे से कर जाना टीपी और एमपी के बीच में। अच्छा, एक टेबल का क्वेश्चन आता है जनरली, एक टेबल का क्वेश्चन आ जाता है, आपसे पढ़ा हूं बहुत कॉन्फिडेंट हूं, अरे फिर तो डरने की बात ही नहीं है अभिजीत, ठीक है। अब क्वेश्चन सुनिए, प्रोडक्शन वाले चैप्टर से, कॉस्ट वाले चैप्टर से और रिवेन्यू वाले चैप्टर से आपका एक टेबल रिलेटेड क्वेश्चन आ जाता है। एक हिंट पे दे दिया है कि आपको टेबल रिलेटेड क्वेश्चन कैसे आता है। ये आप तभी कर पाओगे जब आपको सारे के सारे फॉर्मूलाज याद होंगे। एपी का फॉर्मूला, टीपी का फॉर्मूला, एमपी का फॉर्मूला। जब तक आपको फॉर्मूले याद नहीं होंगे कॉस्ट के, प्रोडक्शन के और रिवेन्यू के, आप तब तक ये क्वेश्चन नहीं कर पाओगे। तो इस क्वेश्चन को अच्छे से कर लेना।
ठीक है, इस क्वेश्चन को बेटा अच्छे से कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन कॉस्ट शुरू करते हैं। डिफरेंट टाइप्स ऑफ कॉस्ट होता है, एक्सप्लिसिट और इम्प्लिसिट कॉस्ट का क्वेश्चन कई बार आ जाता है, देखा गया मैंने। 3 नंबर का क्वेश्चन डिफरेंस डाल देता है वो, difference between explicit cost and implicit cost. तो ये अच्छे से कर लेना कि भाई एक्सप्लिसिट कॉस्ट वो होती है जो बाहर आउटसाइडर को पे की जाती है, और इम्प्लिसिट कॉस्ट क्या होती है, एक सेल्फ एस्टिमेटेड कॉस्ट होती है। ये एक 3 नंबर का डिफरेंस, इसको अच्छे से कर लीजिएगा, पेपर के लिए ये क्वेश्चन भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। चलिए जी आगे, the most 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 important question paper में जो आ जाता है, मैंने इसका सॉल्यूशन भी कराया है, कोर्स वाले चैप्टर में जाके देख लेना, आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा कि लिखना कैसे है। ठीक है, ध्यान से समझना। आपकी टीवीसी की जो शेप है पहले इंक्रीज होती है डिमिनिशिंग रेट से, उसके बाद वो इंक्रीज होती है इंक्रीजिंग रेट से वाई, उसके बाद वो इंक्रीज होती है इंक्रीजिंग रेट से, या फिर बोलते हैं टीवीसी क्यों एक इनवर्स एल शेप की है। तो इस तरीके के क्वेश्चन भी आ जाते हैं। इसका रीजन है आपका लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन। मैंने बहुत अच्छे से बेटा एग्जाम में इसको क्लियर किया हुआ है। आप प्लीज पेज कॉमर्स की मेरा कोर्स चैप्टर खोल लेना, वहां पे मैंने ऐसे क्वेश्चन बहुत प्रैक्टिस कराए हैं कि क्यों इसकी शेप ऐसे होती है, इनवर्ट शेप, क्यों आपका एबीसी जो है, आपका एबीसी जो है यू शेप्ड का है, क्यों एमसी कर्व आपकी यू शेप की है, क्यों एसी कर्व आपकी यू शेप की है। इनमें से एक क्वेश्चन आपका पेपर में पक्का आता है और रीजन सबका एक ही है, law of variable proportion. Important, star mark कर लो, पेपर में ऐसे क्वेश्चन आते हैं। ठीक है, ठीक है, चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है, होट्स के क्वेश्चन सारे पढ़ जाना। कोर्स चैप्टर पूरा का पूरा होट्स पे, यहाँ पे जितने भी रिलेशनशिप है, ठीक है, टीएफसी, टीवीसी, टीसी, कि भाई क्यों आपकी टीवीसी ओरिजिन से शुरू होती है, क्यों टीएफसी ओरिजिन से शुरू नहीं होती, क्यों टीसी जो है ओरिजिन से शुरू नहीं होती, क्यों टीसी कर्व टीएफसी और टीवीसी के सबसे ऊपर है। तो ये होट्स के कुछ क्वेश्चंस है, ये क्वेश्चंस है, मैंने बहुत अच्छे से ये सारे क्वेश्चंस आपको समझाए हुए हैं कोर्स चैप्टर में, ये अच्छे से कर जाना, ये सारे के सारे रिलेशनशिप को अच्छे से कर जाना कि भाई एएफसी, एवीसी, ठीक है, और एसी, ये इनके बीच में रिलेशनशिप को बेटा बहुत अच्छे से कर जाना। एमसी और एसी के बीच में जो रिलेशन है वो अच्छे से कर जाना। एमसी और एसी के बीच में रिलेशंस पे बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं, होट्स के क्वेश्चन बनते हैं। 3 से 4 नंबर का क्वेश्चन आपके होट्स यानी रिलेशनशिप पे आता है कोर्स चैप्टर में से, लिखवा लो, टीचर डालता ही डालता है। कोर्स चैप्टर पूरा आपका रिलेशनशिप है।
ठीक है, एम आई क्लियर? ठीक है, तो ये बेटा बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आयुष यहाँ पे आप बस एसी की जगह एवीसी डाल दीजिए, हो जाएगा। ठीक है, ये ज्यादातर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है जो मैंने आपको कराए हैं यहाँ पे, मैंने ये सारे के सारे कोर्स वाले चैप्टर में कराए हैं, उसको देख लेना जिसको जो भी डाउट हो कि मैम एक बार एक्सप्लेन कर दीजिए। रिवेन्यू चैप्टर, एआर और प्राइस के बीच को शो करो, प्रूव करो इसको, तो हमें पता ही है एआर का मतलब क्या होता है, टीआर बाय में क्यू, और टीआर का मतलब क्या होता है, क्वांटिटी इंटू में प्राइस। ठीक है, यहाँ नीचे क्वांटिटी है ही पड़ी आपकी, ठीक है, यहाँ पे एआर भूलना नहीं, क्यू से क्यू गया, बचा क्या, एआर इक्वल टू प्राइस। तो ये क्वेश्चन 2 नंबर का 3 नंबर का आ जाता है, जम्मा ही सिंपल सा क्वेश्चन है, लेकिन बच्चे छोड़ जाते हैं, तो इसको भी मत छोड़ के जाना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के लिए। ठीक है, एम आई क्लियर मेरे बच्चे? इजी है, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए यहाँ तक किसी भी बच्चे को कोई भी तरीके की समस्या है तो पूछ लीजिएगा। ठीक है, चलिए जी, और रिवेन्यू वाले चैप्टर में इन दोनों में से एक क्वेश्चन आता है, TR MR AR के बीच में रिलेशन बताओ जब प्राइस कांस्टेंट है, TR MR AR के बीच में रिलेशन बताओ जब प्राइस नहीं कांस्टेंट है। तो इस तरीके के क्वेश्चन अच्छे से कर लेना। जब प्राइस कांस्टेंट है तो उसकी टेबल पूरा लिखना, प्राइस कांस्टेंट है तो टेबल बनाना, टेबल को एक्सप्लेन करना, डायग्राम बनाना एंड then diagram को एक्सप्लेन करना। जब प्राइस कांस्टेंट है, आपका डायग्राम देख पा रहे होगे ऐसा बनता है। जब प्राइस कांस्टेंट नहीं है तो इसकी टेबल को एक्सप्लेन करना, डायग्राम बनाना, डायग्राम को एक्सप्लेन करना, ये क्वेश्चन भी आ जाता है। Very very happy birthday, uncommon name, नाम नहीं है, ठीक है, बट वेरी हैप्पी बर्थडे। ठीक है, तो बेटा ये क्वेश्चंस को अच्छे से कर जाना, इन दोनों में से भी क्वेश्चन आ जाता है। अगला क्वेश्चन 6 नंबर का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में डाल दो, प्रोड्यूसर इक्विलिब्रियम मैंने कराया है, बहुत छोटी सी वीडियो है, 40 एक मिनट की, पता नहीं इतनी देर की वीडियो होगी, इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, प्रोड्यूसर इक्विलिब्रियम क्या है और एमआरएमसी अप्रोच क्या है, MR should be equal to MC और एमसी मस्ट बी राइजिंग। ठीक है, ये क्वेश्चन को अच्छे से घोल के पी जाना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के लिए कि भाई प्रोड्यूसर इक्विलिब्रियम का मतलब क्या है, क्या कंडीशंस है, अगर कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हुई तो क्या प्रॉब्लम आ सकती है, इसकी टेबल बनाओ, टेबल को एक्सप्लेन करो, डायग्राम बनाओ एंड then diagram को भी मैंने अच्छे से आपको एक्सप्लेन करा था इस चैप्टर में। प्रोड्यूसर इक्विलिब्रियम का क्वेश्चन अच्छे से कर जाना, ठीक है, अच्छे से हो जाएगा। चलिए आगे एक बार चलते हैं। नेक्स्ट आपका अगर मैं बात करूं, चैप्टर है आपका forms of market. Forms of market में बेटा आप परफेक्ट कंपटीशन को अच्छे से कर जाना, परफेक्ट कंपटीशन को अच्छे से कर जाना, इसके सारे के सारे फीचर्स जो हैं अच्छे से कर जाना। तीन फीचर्स बताऊंगी जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से 3 नंबर के क्वेश्चन आते हैं। एक तो ये अच्छे से कर जाना कि जो फर्म है वो under perfect competition, price taker है, प्राइस मेकर नहीं है। एक्सप्लेन कि भाई जो प्राइस है वो पीछे से आता है, on the basis of market forces of demand and supply के बेसिस पे प्राइस को फिक्स किया जाता है, ठीक है। On the basis of market forces of demand and supply के पीछे से आता है प्राइस। फर्म खुद से प्राइस बनाती नहीं है, मेकर नहीं है, not a price maker, price taker है, पीछे से रेट आता है। तो ये क्वेश्चन भी आ जाते हैं। इसके तीन आपको बताने कि large number of buyers and sellers, homogeneous product and perfect knowledge. मैंने इसकी भी बहुत अच्छे से समझाया, आधे घंटे की वीडियो है सिर्फ परफेक्ट कॉम्पिटिशन पे मेरी, ठीक है, ज्यादा नहीं है समय की, इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको अच्छे से पढ़ लेना, पेपर में लिखना कैसे अच्छे से समझाया हुआ है वहां पे, ठीक है। इसके अलावा जो जितने भी फीचर्स है बेटा आपके, large number of buyer and seller पे एक क्वेश्चन आता है, होमोजीनियस प्रोडक्ट और एक freedom of entry and exit, star mark कर लीजिए। 3 नंबर का खाली ये क्वेश्चन पूछ लेता है, how firms या फिर explain freedom of entry and exit under perfect competition. 3 number का question very important for your exam point of view, बहुत अच्छे से बेटा इसको कर लेना, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये तीनों पॉइंट्स। और आपको पता ही है फर्म पीछे से रेट आता है, अपनी मर्जी से रेट डिसाइड नहीं करती, तो प्राइस फिक्स होता है, कांस्टेंट होता है, चाहे आप एक बोरी बेचो, दो बोरी, चाहे कितनी मर्जी क्वांटिटी आप सेल करो, प्राइस रिमेन कांस्टेंट। ये डायग्राम को भी अच्छे से पढ़ जाना, मैंने अच्छे से कराया है क्लास में, ठीक है। लास्ट चैप्टर है, जल्दी जल्दी देख लो, माइक्रो जल्दी से खत्म करते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने सारे बता दिए आपको, फिर हम जल्दी से स्टैटिस्टिक्स की पोर्शन पे भी आते हैं, ठीक है। जरूर वंशिका जी जरूर पढ़ाएंगे यार आपको। चल जी अब ध्यान से समझिए, लास्ट चैप्टर जो मार्केट इक्विलिब्रियम वाला चैप्टर है ना, उसमें से बेटा चेंज इन डिमांड और चेंज इन सप्लाई का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इंक्रीज इन डिमांड में decrease in demand, increase in supply, decrease in supply, ये चार केसेस। और साइमल्टेनियस चेंज वाले, स्पेशली साइमल्टेनियसली, एक तो change in demand and supply वाले, ठीक है, और एक simultaneously change in demand and supply जिसमें एक साथ डिमांड और सप्लाई में चेंज आता है, वो वाले क्वेश्चंस को अच्छे से कर जाना। जैसे कि एक क्वेश्चन मैं एग्जांपल देती हूँ, this is the question, मैं आपको एग्जांपल देती हूँ। What happens to equilibrium price when the demand for commodity increases in more proportionate as compared to supply? आपको पता है इक्विलिब्रियम में कब आता है? डिमांड कर्व हमारी ऐसी होती है, डाउनवर्ड स्लोपिंग, सप्लाई कर्व हमारी क्या होती है, upward sloping. This is our equilibrium point, this is your equilibrium price and this is your equilibrium quantity. ये आपका ओरिजिन होता है, y axis, origin, x axis, पूरा पूरा लिख देना, यहाँ प्राइस और यहाँ पे आपका पूरा पूरा क्वांटिटी लिख देना, ठीक है। अब क्वेश्चन ये है कि जो डिमांड है वो मोर प्रोपोर्शनेट में बढ़ रही है, डिमांड आपकी मोर प्रोपोर्शनेट में बढ़ रही है, this is your D1, और सप्लाई भी बढ़ रही है लेकिन वो कम प्रोपोर्शनेट बढ़ रही है। Demand increases in more proportionate as compare to supply, supply भी बढ़ रही है लेकिन कम प्रोपोर्शनेट में बढ़ रही है, ठीक है। ये आपकी होगी सप्लाई का। तो ये कौन सी सिचुएशन है, डिमांड ज्यादा से बढ़ रही है, सप्लाई कम से, तो ये आपकी एक्सेस डिमांड की सिचुएशन है, ठीक है, एक्सेस डिमांड की सिचुएशन है। न्यू इक्विलिब्रियम कौन सा आ गया, ये आपका, this is your new equilibrium point, ठीक है। अब डिमांड, तो ये आपका क्या हो जाएगा, new equilibrium price, this is your new equilibrium quantity. तो इम्पैक्ट क्या है, ई से E1 हो रहा है, OP से ई से E1 आ रहा है, OP से OP1 बढ़ रहा है और OQ से OQ1 भी आपका क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। इस तरीके से आप शो करो, क्योंकि आपको पता है डिमांड ज्यादा है, कोई भी चीज की डिमांड ज्यादा है, पीछे से सप्लाई यानी डिमांड ज्यादा है तो प्राइस तो ऑब्वियसली बढ़ेगा ना, तो प्राइस बढ़ रहा है और डिमांड ज्यादा है, तो आप देख रहे हो लोगों की डिमांड भी ज्यादा है, हम यही शो कर पा रहे हैं। तो यहाँ से बेटा आपके क्वेश्चंस आ जाते हैं, इस तरीके के क्वेश्चंस आ जाते हैं, डायग्राम बनाओगे एंड then diagram को एक्सप्लेन भी करोगे, ठीक है। ये मैम इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लाए हैं बेटा, ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लाई हूँ मैं आपके लिए, आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से क्या क्या इंपॉर्टेंट है, और साथ के साथ एमसीक्यू भी बता रही हूँ कि एमसीक्यू के लिए क्या इंपॉर्टेंट ज्यादा है, ठीक है। ठीक है, यहाँ तक डायग्राम इजी है, चलिए जी ये करा दिया। अच्छा भाई, प्राइस सीलिंग प्राइस फ्लोर का क्वेश्चन अच्छे से कर लेना, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, डिफरेंट डिफरेंट तरीके से कई बार क्वेश्चन आ जाता है। How does government control the price of a commodity even under perfect competition? Perfect competition के अंदर गवर्नमेंट कैसे कंट्रोल करता है प्राइस को? तो दो चीजों से कंट्रोल करता है, एक प्राइस सीलिंग और एक होता है प्राइस फ्लोर से। या कैसे गवर्नमेंट, क्यों गवर्नमेंट इंटरफेयर करता है और why, price ceiling price floor को एक्सप्लेन करोगे। जिन बच्चों को दिक्कत आ रही थी प्राइस सीलिंग और प्राइस फ्लोर का कंपैरिजन कैसे करें, प्राइस सीलिंग क्या है? प्राइस सीलिंग का मतलब होता है मैक्सिमम प्राइस, पहला डिफरेंस ये लिख देना। और प्राइस फ्लोर का मतलब क्या होता है, मिनिमम प्राइस। दूसरा इसको ऑब्जेक्टिव लिखना कि प्राइस सीलिंग का मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, in order to protect the, किसको प्रोटेक्ट करना, कंज्यूमर्स को प्रोटेक्ट करना, बायर्स को, गरीब लोगों को, बायर्स को प्रोटेक्ट करना, ठीक है, कंज्यूमर्स को, बायर्स को प्रोटेक्ट करना। प्राइस फ्लोर का मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, क्या मेन ऑब्जेक्टिव है? फार्मर्स को प्रोटेक्ट करना मेन ऑब्जेक्टिव है। इसका डायग्राम बनाना और इसका डायग्राम बनाना, इसका डायग्राम बनाना और इसका डायग्राम बनाना। चौथा पॉइंट, इसके इम्पैक्ट शो करना और इसके भी इम्पैक्ट्स को शो करना। मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है। 4 नंबर पूरे हैं आपके। एक बच्चा पूछ रहा था ना ma'am price ceiling price floor का प्लीज डिफरेंस करा दीजिए, तो एक बार इस तरीके से आप कर लेना, जब आपको अच्छे से आ जाएगा ना तो प्राइस सीलिंग क्या होता है मैंने अच्छे से आपको समझाया था, इसका ऑब्जेक्टिव क्या होता है अच्छे से लिखना, डायग्राम को एक्सप्लेन करना, इसके कुछ इम्पैक्ट्स अच्छे से लिखना। वैसे ही प्राइस फ्लोर जिसको मिनिमम सपोर्ट प्राइस मीनिंग, इसमें भी मीनिंग लिखना, दूसरा ऑब्जेक्टिव्स लिखना, ठीक है, तीसरा डायग्राम बनाना एंड एक्सप्लेन करना डायग्राम को, चौथा इसके अंदर आप लिखना इसके इम्पैक्ट्स भी अच्छे से लिखना कि इसका इम्पैक्ट क्या बनता है। फार्मर्स को प्रोटेक्ट करने के लिए गवर्नमेंट एक मिनिमम प्राइस फिक्स कर देती है, ये equilibrium price equilibrium quantity. Farmers को प्रोटेक्ट करने के लिए गवर्नमेंट एक मिनिमम प्राइस फिक्स कर देती है, इस मिनिमम प्राइस को ही हम प्राइस फ्लोर कहते हैं, in order to protect the farmers. ये मैंने अच्छे से कराया था, अच्छे से कर लेना, बहुत ईजी है, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्राइस सीलिंग प्राइस फ्लोर अच्छे से कर जाना इंपॉर्टेंट है। डन कर दे। स्टैटिस्टिक्स पे आ जाए। मैम सैंपल पेपर की जरूरत है क्या 11th में? अगर आपके ये क्वेश्चंस अच्छे से हो गए, बढ़िया तरीके से सब कुछ पढ़ लिया, क्लासेस सारी अच्छे से ले ली, तो प्रैक्टिस कर लो सैंपल पेपर से, क्या दिक्कत है। अगर पहले ये नहीं हुए तो पहले इस पर ध्यान देना, सैंपल पेपर सबसे लास्ट में होता है, ठीक है। सुमित, न्यूमेरिकल्स मतलब स्टैटिस्टिक्स में आपको दिक्कत आती है तो इसका एक ही सॉल्यूशन है, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करो, और जो अब तुम कैलकुलेटर यूज करते हो ना उसको थोड़ा कम यूज करिए भाई। 5 मिनट का ब्रेक दे, चलो 2 मिनट का ब्रेक देते हैं आपको। शुरू करते हैं, 1-2 मिनट में शुरू करते हैं एंड then हम स्टैटिस्टिक्स पे चलते हैं, ठीक है। Am I clear? कोई नहीं, 1 मिनट का आपको ब्रेक देते हैं, आप लोग भी रेस्ट कर लीजिए। फिर स्टैटिस्टिक्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस क्या क्या है, कहाँ कहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आते हैं, वो हम बात कर लेंगे। अरे दे दिया भाई, 2 मिनट का ब्रेक दे दिया।
हाँ जी, तो बेटा ये क्वेश्चंस को कर जाना भाई अच्छे से, कुछ नहीं ज्यादा समय नहीं लूंगी, आधा घंटा और लेंगे आपका, आगे भी फटाफट से एक बार डिस्कस ही करने भाई इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस क्या है, और आपको ये बताना है कि बेटा लिखना क्या क्या है इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में। अगर कुछ ऐसा क्वेश्चन आ गया तो आपको लिखना कैसे कैसे, ठीक है, हो जाएगा। अच्छा ठीक है भाई, 2 मिनट नहीं हुआ, रुक जाते हैं रुक जाते हैं। बेटा commerce wallah का ना टेलीग्राम पे एक ऑफिशियल चैनल है, ऑफिशियल लिंक है, वहां पे जाएगा आपको, यहाँ इसके जितने भी नोट्स है आपको वहां मिल जाएंगे। commerce wallah, ठीक है, टेलीग्राम पे जाएगा, ऑफिशियल commerce wallah नाम पे होगा, आप उसको सर्च करोगे आपको मिल जाएगा, वहां पे आपके जितने भी नोट्स हैं आपको मिल जाएंगे। ओहो हैप्पी बर्थडे भाई, हैप्पी बर्थडे। ठीक है चलिए अब शुरू करें, समय बर्बाद ना करते हुए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही तो हैं, इसमें भी तुम थक गए हो क्या? आगे मैराथन होगी उसमें क्या होगा तुम्हारा? हाँ अभी तो कोई पढ़ाई नहीं करी, अभी तो सिर्फ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं कि भाई हर चैप्टर वाइज कर रही हूँ मैं आपको आड़ा टेढ़ा कहीं से शुरू नहीं हो रही कि बेटा ये क्वेश्चन वो क्वेश्चन, चैप्टर वाइज कर रही हूँ ताकि आप भी मार्क करते जाओ। अरे भाई कितनी बार नाम लूं, ले तो लिया कृष्णा जी। ठीक है चलिए जी आगे चलते हैं बेटा। अरे क्या सुनूं बेटा अंकित, आपकी क्या डिमांड है यार, बोलो भाई, आपकी डिमांड क्यों रह जाए। शुरू करें, चलिए चलिए अब आ जाओ बेटा स्टैटिस्टिक्स पे। एक तो स्टैटिस्टिक्स की मीनिंग अच्छे से पढ़ जाना, प्लूरल और सिंगुलर सेंस दोनों में। तो सबसे पहले स्टैटिस्टिक्स का मतलब समझ लेना, सिंगुलर और प्लूरल सेंस दोनों में कर जाना, और इसके फंक्शंस और इंपॉर्टेंस कर जाना। 3 का मतलब ये नहीं कि 3 ही कर जाओ, मैंने जनरली क्वेश्चन दे दिया 4 नंबर के हिसाब से, बट आप अच्छे से 4-5 पॉइंट तो अच्छे से कर जाना, ठीक है। तो भाई स्टैटिस्टिक्स का मतलब सिंगुलर और प्लूरल सेंस में, ठीक है, और इसके जो भी फंक्शंस है उसको अच्छे से कर जाना। चैप्टर नंबर 1 ऑफ स्टैटिस्टिक्स में या तो फीचर्स में से क्वेश्चन आता है या फिर इसके फंक्शंस या इंपॉर्टेंस में से क्वेश्चन आता है, ये टॉपिक अच्छे से कर जाना। लेकिन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की बात करूँ तो फंक्शन जो है वो आपके सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस ऑफ स्टैटिस्टिक्स सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, अच्छे से कर दीजिए। चलिए अब आगे चले बेटा, नेक्स्ट चैप्टर है आपका, पहले चैप्टर में बता दिया इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अब चैप्टर नंबर 2 क्या है आपका, collection of data. Collection of data में प्राइमरी और सेकेंडरी में डिफरेंस अच्छे से पढ़ जाना। 3 नंबर का डिफरेंस कई बार पूछ लिया जाता है, प्राइमरी और सेकेंडरी के बीच में डिफरेंस क्या है। प्राइमरी सोर्स ऑफ डेटा क्या है, जब डेटा को पहली बार कलेक्ट किया जाता है, और सेकेंडरी सोर्स ऑफ डेटा क्या है, जब डेटा ऑलरेडी कलेक्टेड है, किसी और ने डेटा ऑलरेडी कलेक्ट किया है, आप बस उस डेटा को अपने हिसाब से अपने फायदे के लिए इस्तेमाल कर रहे हो। तो इन दोनों में डिफरेंस अच्छे से पढ़ जाना इंपॉर्टेंट है आपके लिए।
Next the most important question, इसको स्टार मार्क कर लीजिएगा। 5 क्वालिटीज ऑफ गुड क्वेश्चन है। भाई क्वालिटीज ऑफ गुड क्वेश्चनर अच्छे से पढ़ लीजिएगा कि भाई क्वेश्चनर्स की क्या क्या अच्छी क्वालिटीज है। और ये पायलट सर्वे, कई बार 3 नंबर का पायलट सर्वे पे क्वेश्चन आता है, इसको भी कर जाना। पायलट सर्वे का मतलब क्या होता है, जब आप प्री टेस्ट कर रहे होते अपने क्वेश्चनर्स को कुछ लोगों पर, कुछ लोगों का मतलब क्या है, आस पड़ोस के लोग या कंपनी के एम्प्लॉयज पे, कुछ लोगों पे अपने क्वेश्चंस को टेस्ट कर रहे होते हो ताकि आपको अपने क्वेश्चंस की क्वालिटी पता चल पाए कि क्वेश्चन सही तो है, कोई गड़बड़ तो नहीं है क्वेश्चन में, फाइनल सर्वे को करने से पहले। तो पायलट सर्वे को अच्छे से कर जाना, 3 नंबर का क्वेश्चन आ जाता है, 2 से 3 नंबर का क्वेश्चन। तो ये कुछ 5 से 6 पॉइंट्स क्वेश्चनर्स की क्वालिटीज पे पढ़ जाना। अब आ जाओ मोड्स पे, बता रही हूँ सुन लो, बहुत इंपॉर्टेंट है। यहां से आपके, आप यहां से 3 मेरिट्स और 3 डीमेरिट्स जरूर करके जाना। मेरिट्स, डीमेरिट्स और 3 सूटेबिलिटी भी अच्छे से कर जाना। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट अगर मैं बताऊं तो ये 5 जो है, ये चाहे आप छोड़ दो, इतना इंपॉर्टेंट नहीं, ये 5 जो है अच्छे से कर जाना। टीचर के ऊपर है, टीचर कोई भी उठा के दे देती है, डायरेक्ट, इनडायरेक्ट, ठीक है, इंफॉर्मेशन थ्रू लोकल सोर्सेज और कॉरेस्पॉन्डेंस, मेलिंग सर्वे या एनुमरेटर्स मेथड, एनुमरेटर्स भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके मेरिट्स डीमेरिट्स अच्छे से कर जाना, very important question for your exam, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब आ जाओ ये वाला क्वेश्चन यहाँ से एमसीक्यू का भी आ जाता है और 3 नंबर का सेंसस ऑफ इंडिया पे जनरली भी क्वेश्चन बनता है। एमसीक्यू देखो ये इंपॉर्टेंट है एमसीक्यू के लिए। मैं एक बात बताऊं, मैं स्कूल में थी, जब मैं एज अ टीचर स्कूल में थी तो मैंने ये क्वेश्चन डाला था 11th class के बच्चे में, census of India is dash publication, decennial publication, मतलब या फिर ऐसे लिख दिया था publish after every 10 years, publish after every 5 years, publish after every 18 years, publish after every 20 years। तो आपको पता होना चाहिए डेसिनल पब्लिकेशन का मतलब क्या है, ये हर 10 साल के बाद, एवरी 10 इयर्स के बाद इसको पब्लिश किया जाता है। तो ये एमसीक्यू के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको अच्छे से कर जाना। सेंसस ऑफ इंडिया और एनएसओ का टॉपिक अच्छे से पढ़ जाना, 3 नंबर के हिसाब से ये क्वेश्चन आ जाता है कई बार एग्जाम में, specially census of India important है और यहाँ से एमसीक्यू भी आ जाता है। तो ये चीजें थोड़ा सा ध्यान पूर्वक पढ़ जाना, पेपर में टीचर डाल देती है। नेक्स्ट है मेथड ऑफ सैम्पलिंग, बस इतना ही इंपॉर्टेंट था उसमें। अब आ जाओ मेथड ऑफ सैम्पलिंग को अच्छे से कर जाना। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो मेरा फेवरेट रहता है वो रहता है stratified sampling. Stratified sampling generally teacher का फेवरेट रहता है, वो डालता ही डालता है। तो ये कुछ मेथड्स है, अच्छे से पढ़ जाना, 3 एक मेरिट्स और डीमेरिट्स के साथ अच्छे से कर जाना, जितने भी टाइप्स है सैम्पलिंग के वो कर जाना। और इसके अलावा सेंसस और सैंपल मेथड में डिफरेंस भी कर जाना।
ठीक है। सेंसस मेथड क्या है, सैंपल मेथड क्या है। सेंसस में आप ईच एंड एवरी आइटम को कवर करते हो और सैम्पलिंग मेथड में क्या होता है, कुछ सैंपल्स लेते हो, उसके बेसिस पे पूरी पॉपुलेशन को आप रिप्रेजेंट करते हो। तो ये कुछ टॉपिक्स है बेटा, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इसको अच्छे से कर जाना। अब अगला चैप्टर जो है वो आपका ऑर्गेनाइजेशन वाला चैप्टर है, देख लो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में कितना टाइम लग रहा है, ठीक है। 3.0 से अभिजीत आपका इकोनॉमिक्स का सिलेबस बेटा जनवरी मंथ में मैं खत्म कर दूंगी बेटा अभिजीत, इस मंथ में आपका सिलेबस खत्म हो जाएगा। मेन चैप्टर पे हम ऑलरेडी चल रहे हैं वहां पे। चलिए जी नेक्स्ट क्या है बेटा, बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन। यहां से सुन लो, इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछ लिया जाता है what is chronological classification, explain करो। तो मतलब टेबल बना के एक्सप्लेन करोगे एग्जाम्पल के साथ। एमसीक्यू के लिए भी इंपॉर्टेंट है, थ्योरी प्लस एमसीक्यू दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है। पता होना चाहिए कौन सी क्लासिफिकेशन है जिसमें लोकेशन के बेसिस पे किया जाता है, तो पता होना चाहिए ज्योग्राफिकल। ऐसी कौन सी टाइप ऑफ क्लासिफिकेशन है जिसमें डेटा को क्लासिफाई किया जाता है टाइम के बेसिस पे, तो पता होना चाहिए। ऐसी कौन सी टाइप ऑफ क्लासिफिकेशन है जिसमें डेटा को क्लासिफाई किया जाता है नंबर्स के बेसिस पे, पता होना चाहिए। तो टाइप्स ऑफ क्लासिफिकेशन को अच्छे से कर जाना, थ्योरी और एमसीक्यू दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है। लास्ट जो अगला टॉपिक है वो टेबल, टेबल के काइंड्स पढ़ जाना, स्पेशली ये वाला काइंड्स ऑफ टेबल में ये पढ़ जाना आ जाता है। Explain the kind of table under according to construction, explain the kind of table according to construction. तो आपको पता होना चाहिए इसके अंदर सिंपल और कॉम्प्लेक्स टेबल है, इसकी टेबल कैसे बनाते हैं उसको अच्छे से देख जाना। कॉम्प्लेक्स टेबल बहुत ईजी है, कॉम्प्लेक्स टेबल बेटा इसमें आता है ना अकॉर्डिंग टू कंस्ट्रक्शन में, जिसके अंदर तीन आते हैं बेटा, डबल और टू वे, ट्रेबल टेबल और मैनिफोल्ड टेबल। डबल और टू वे मतलब जिसमें दो करेक्टरिस्टिक्स को शो करते हैं, इसमें आप तीन करेक्टरिस्टिक्स को शो करते हैं, इसमें आप तीन से ज्यादा करेक्टरिस्टिक्स को शो करते हो टेबल में। तो इनकी टेबल्स बनाना आपको आनी चाहिए, ये इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। टाइप्स ऑफ टेबल पढ़ जाना। अब एक डायग्राम का क्वेश्चन आपका पक्का आएगा, जनरली टीचर डाल देती है एक डायग्राम का question. Very happy birthday Harsh. चलिए जी, अब एक डायग्राम का क्वेश्चन को अच्छे से कर जाना। अच्छा एक चीज और सुनो, टेबल वाले चैप्टर में ना ध्यान से समझना, टेबल वाले चैप्टर में स्टब क्या होता है, कैप्शन क्या होता है, यहां से एमसीक्यू का क्वेश्चन आ जाता है, इसको अच्छे से कर जाना। स्टब क्या होता है, रोज की हेडिंग को स्टब कहते हैं, कॉलम्स की हेडिंग को कैप्शन कहते हैं। ये जो कुछ कंपोनेंट्स है ना टेबल के, उसको अच्छे से कर जाना, पता होना चाहिए रोज की हेडिंग क्या होती है। कंपोनेंट्स ऑफ टेबल पढ़ जाना, बहुत ईजी सा है, ठीक है, वो बस पढ़ जाना। तो आपको ये स्पेशली स्टब क्या है, कैप्शन क्या है, ये दोनों चीजों को अच्छे से पढ़ लेना, एमसीक्यू के लिए इंपॉर्टेंट है या असर्शन रीजनिंग में आ जाता है।
अब डायग्राम से सुनो क्या इंपॉर्टेंट है। आप देख पा रहे हो बहुत सारे डायग्राम है और जनरली जो क्वेश्चन है वो बार डायग्राम से आता है, हिस्टोग्राम से आता है या ओजाइव से आता है, ठीक है। जनरली जो मेरा फेवरेट है वो हिस्टोग्राम है, हिस्टोग्राम से टीचर ज्यादा डालता है या बार डायग्राम से क्वेश्चन ज्यादा डालता है। इन दोनों में से सबसे ज्यादा केसेस देखे जाते हैं डायग्राम के क्वेश्चन आने के, तो सारे टाइप्स करने हैं बार डायग्राम के भी, ठीक है जी। Simple bar diagram, multiple bar diagram, सारे टाइप्स, ठीक है। हिस्टोग्राम के भी दोनों, इक्वल क्लास इंटरवल वाला भी और अनइक्वल क्लास इंटरवल वाला भी, ये अच्छे से कर जाना। वहां से कम आता है, यहाँ से थोड़ा कम ही देखती हूँ मैं क्वेश्चन, टीचर कम डालती है। ये और ये तो भाई मतलब अच्छे से कर जाना, एक डायग्राम का क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है। चलिए आगे आ जाते हैं mean, median, mode, correlation, index number पे। मीन चैप्टर से सुन लो क्या क्या इंपॉर्टेंट है। कॉन्टिन्यूस सीरीज के क्वेश्चन अच्छे से कर जाना, तीनों method, direct, assume mean और स्टेप डिवीजन। कॉन्टिन्यूस अच्छे से कर जाना इंपॉर्टेंट है। श्रेयांश शर्मा ले लिया है नाम, पढ़ाई पे ध्यान दो बेटा। चलिए कॉन्टिन्यूस सीरीज को अच्छे से कर लेना, करेक्टेड मीन वाले क्वेश्चंस अच्छे से कर लेना। एक तो यहाँ से क्वेश्चन आता है आपका, मैंने एक क्वेश्चन दिया भी हुआ है, इस तरीके के क्वेश्चंस कर लेना। वेटेड अर्थमेटिक मीन का इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कंबाइंड मीन से क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, सबसे ज्यादा करेक्टेड मीन को तो स्टार मार्क कर लो, करेक्टेड मीन के क्वेश्चन ज्यादा आते हैं, वेटेड का भी कभी कभी आ जाता है, टीचर पे डिपेंड है। और एक कंबाइंड मीन का और एक मिसिंग फ्रीक्वेंसी वाला क्वेश्चन भी आता है, मिसिंग फ्रीक्वेंसी वाला क्वेश्चन मीडियन में भी इंपॉर्टेंट है इस तरीके के क्वेश्चन। ये क्वेश्चंस को अच्छे से कर जाना, कॉन्टिन्यूस सीरीज वाले और लास्ट के जो पीछे के क्वेश्चन आप देखते हो ना, मिसिंग फ्रीक्वेंसी वाले, कंबाइंड मीन, करेक्टेड मीन, ये क्वेश्चंस को कर जाना, पेपर में ये क्वेश्चन देखे जाते हैं जनरली। अब आ जाओ मीडियन से, तो मीडियन का बेटा कॉन्टिन्यूस सीरीज अच्छे से कर जाना, वो वाला n by में 2 वाला मेथड वाला, और उसके बाद L1 plus n by में 2 माइनस का CF divided by में फ्रीक्वेंसी इनटू में आई, ये वाला मेथड के क्वेश्चन अच्छे से कर जाना, टीचर यहाँ से डालती है, कॉन्टिन्यूस सीरीज को अच्छे से कर जाना इन शॉर्ट, ठीक है। और मीडियन में एक तो लेस देन और मोर देन क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी वाले, लेस देन मोर देन वाले के क्वेश्चन अच्छे से कर जाना, मिसिंग फ्रीक्वेंसी वाले क्वेश्चन भी अच्छे से करके जाना मीडियन के केस में, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, यहाँ से क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं, ठीक है। बेटा आया तो है पेस बैच आपके पास, 5 चैप्टर तो शायद मैंने डाले हैं आपके लिए, इंडिफरेंस का, यूटिलिटी वाला चैप्टर, डिमांड वाला चैप्टर, बाकी कंचन मैम ने भी डाले हैं आपके। चलिए जी, मिसिंग फ्रीक्वेंसी वाले क्वेश्चंस को अच्छे से करके जाना, अगर फिर भी दिक्कत है तो आप लास्ट ईयर वाले देख सकते हो बेटा, कोई इशू नहीं, एक ही बात है। नेक्स्ट क्या है, मोड कॉन्टिन्यू सीरीज में मीन समझ लिया, मीडियन का कॉन्टिन्यू सीरीज वाला, लेस देन मोर देन वाले क्वेश्चन, क्यूमुलेटिव वाले अगर मैं बात करूं मिसिंग फ्रिक्वेंसी के क्वेश्चन अच्छे से कर जाना मीडियन में। अच्छा, तुम लोगों का पार्टीशन वैल्यू है क्या? अगर तुम्हारे स्कूल वालों ने पार्टीशन वैल्यू का टॉपिक करवाया है, क्योंकि कुछ स्कूलों में नहीं करवाया जाता, जिसमें क्वार्टाइल्स आते हैं आपके, डिसाइल्स आते हैं आपके और परसेंटाइल्स आते हैं आपके, ये क्वेश्चन को भी कर जाना, आ जाता है। फिर अगर टीचर ने कराया है तो कर जाना, अगर स्कूल के टीचर ने नहीं कराया तो छोड़ जाना, अदरवाइज कर जाना, ये टॉपिक भी आ जाता है। मोड के कॉन्टिन्यू सीरीज को घोल के पी जाना, दोनों मेथड, इंस्पेक्शन मेथड भी और ग्रुपिंग मेथड भी, जिसमें ग्रुपिंग टेबल और एनालिसिस टेबल बनाई जाती है, उसको अच्छे से कर जाना। मोड का ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता है, दोनों तरीके के क्वेश्चन, इंस्पेक्शन मेथड से भी और ग्रुपिंग मेथड से कैसे किया जाता है, मोड का कॉन्टिन्यू सीरीज अच्छे से कर जाओ। अच्छा, एक क्वेश्चन है जिसमें z equal to 3 median minus 2x bar, ये वाला क्वेश्चन जिसमें दो वैल्यूज गिवन होती है, मीन गिवन हो सकता है, मीडियन गिवन हो सकता है, मोड निकालो, ये कुछ भी दो आइटम गिवन हो सकती है, आपको तीसरा फाइंड आउट करना है, तो इससे रिलेटेड क्वेश्चन भी आपको अच्छे से करके जाने हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ जाता है इससे रिलेटेड। अब आ जाओ कॉरिलेशन। कॉरिलेशन देखिए तीन मेथड्स है, तीन मेथड्स है कॉरिलेशन को निकालने के लिए, scatter diagram, Karl Pearson, Spearman. जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो आपका कार्ल पियर्सन या स्पीयर्समैन रैंक में से आता है, ये दो में से एक क्वेश्चन आता ही आता है, अच्छे से करके जाना। कॉरिलेशन कार्ल पियर्सन और स्पीयर्समैन रैंक में से क्वेश्चन आते हैं। जनरली जो आपका शॉर्टकट मेथड जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छे से कर जाना। ज्यादा फर्क नहीं है शॉर्टकट और स्टेप डेविएशन में, सिर्फ डैश का फर्क है। Dash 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 लगा दोगे तो आपका स्टेप डेविएशन मेथड का फॉर्मूला बन जाएगा, कुछ ज्यादा फर्क नहीं है। इसको अच्छे से कर जाना बेटा, यहाँ से आपके क्वेश्चन आ जाते हैं, क्वेश्चन इस तरीके के आ जाते हैं तो कर लेना, ठीक है। अब आ जाओ स्पीयर्समैन रैंक में ये वाला फॉर्मूले वाले क्वेश्चन कर जाना, जब आपकी रैंक्स इक्वल आती है, बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां से क्वेश्चन आ जाता है, ये क्वेश्चन टीचर डाल देती है जब रैंक्स इक्वल आ रही, रैंक्स गिवन नहीं है, रैंक्स आप निकालोगे, जब निकालते हो तो इक्वल आ जाती है, तो उस केस में ये वाला क्वेश्चन अच्छे से कर लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एक ये क्वेश्चन कर लेना यहाँ से, इस फॉर्मूले वाले क्वेश्चन को अच्छे से कर लेना। क्वेश्चन आपको दे रहे हो तो ट्राई कर लेना होमवर्क में कि भाई क्वेश्चंस को ट्राई कर लो जो मैम ने क्वेश्चंस दिए हैं, ठीक है। अब इंडेक्स नंबर में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपका वेटेड एग्रीगेट मेथड, जिसमें Laspeyres method, Paasche method, Fisher method, ये तीनों के क्वेश्चन इतने इंपॉर्टेंट है, टीचर का फेवरेट होता है। मैंने भी ये क्वेश्चन अपने बच्चों को दिया हुआ है एग्जाम में, तो ये क्वेश्चन कर लेना। तो वेटेड एग्रीगेट मेथड इंपॉर्टेंट है इंडेक्स नंबर में।
ठीक है। इसके क्वेश्चंस को अच्छे से प्रैक्टिस कर लेना कि लेस्पियर निकालना है पाशे मेथड से और फिशर मेथड से आपको इंडेक्स नंबर को कैलकुलेट करना है, ठीक है, इंडेक्स नंबर को कैलकुलेट करना है। चलिए जी, इसके अलावा ये मेथड भी कर लेना, सीपीआई वाला, cost of living index number या consumer price index, consumer price index वाला मेथड, इसको अच्छे से कर लेना, इससे लोगों का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग पता चलता है। दोनों मेथड, एग्रीगेट एक्सपेंडिचर मेथड जो लेस्पियर जैसा है और दूसरा फैमिली बजट मेथड, ये दोनों अच्छे से कर लेना। इंडेक्स नंबर में यही इंपॉर्टेंट है। इंडेक्स नंबर में एक तो वेटेड एग्रीगेट लेस्पियर पाशे वाला कर लेना, फिशर वाला, दूसरा आप ये सीपीआई वाला टॉपिक कर लेना। ये दो चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से पेपर में क्वेश्चन डाल देता है टीचर। बस हो गया। अब एक चीज बताओ मुझे, मैंने अभी तक कोई भी चैप्टर की थ्योरी बोली है? प्रैक्टिकल वाले चैप्टर की थ्योरी, थ्योरी में क्या करके जाना है सुन लो। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट थ्योरी है आपके इंडेक्स नंबर की, इसके यूजेस, इसके लिमिटेशंस, क्या क्या प्रॉब्लम्स आती हैं और क्या फीचर्स हैं, ये अच्छे से कर जाना। इंडेक्स नंबर की थ्योरी बहुत इंपॉर्टेंट है, पेपर में देखी जाती है, और अगर कर पाओ तो कोरिलेशन की इंपॉर्टेंस कर जाना, बस इंपॉर्टेंस ऑफ कोरिलेशन कर पाओ तो बहुत बढ़िया रहेगा तुम्हारे लिए, ठीक है। अगर नहीं कर पाओ तो ये इंडेक्स नंबर तो कर जाना। थ्योरी में यूजेस सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, यूजेस सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, यूजेस, एडवांटेजेस, इंपॉर्टेंस, ये करके जाना इंडेक्स नंबर की थ्योरी में आ जाता है। सारे एग्जाम में मैम फॉर्मुलेज मिक्स हो जाते हैं। मैं एक फॉर्मुलेज के ऊपर स्टैटिस्टिक्स की एक वीडियो लेके आ रही हूँ, ठीक है, और उसको आप लिख लिख के फॉर्मुलेज देखो प्लीज, आपसे रिक्वेस्ट है। जब आप लिख लिख के फॉर्मुलेज देखोगे तो आपको फॉर्मुलेज याद हो जाएंगे। तो I request, लिख के देखो फॉर्मुलेज, नहीं कंफ्यूज होगे, दिमाग में चीजों को रखो, ठीक है, हो जाएगा, ऐसे टेंशन मत लो, ठीक है। तो बस यही है 2 मिनट समरी में अगर मैं बताऊं तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हमने डिस्कस करे हैं आज की क्लास में, ठीक है। और रिवीजन अच्छे से करो भाई, चैप्टर की प्रैक्टिस, होमवर्क में यही है कि जो प्रैक्टिस क्वेश्चन जो दिए हैं इन क्वेश्चन को लिख लिख के देख लो, तो वही होमवर्क है आपके लिए, ठीक है। तो बस आज की क्लास को यहीं ओवर करेंगे। सो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पे मैंने बात करी है, जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है मैंने आपसे डिस्कस करे, हर एक चैप्टर के चैप्टर वाइज करें ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो कि कौन से चैप्टर का कहाँ से क्या पूछ रहे हैं मैम, हर चैप्टर वाइज आपको बताएं, ठीक है। चलिए जी, सो पक्का मिलते हैं आपसे जल्द, ठीक है। चलिए जी, बाय बाय करते हैं। ज़्यादा समय तो नहीं लिया I guess, मैंने आपको बहुत अच्छे से करा दिया कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस क्या है, मार्क कर लेना और इन क्वेश्चंस को अच्छे से लिख के जाना भाई, पहले बता रही हूँ ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है एग्जाम में, ठीक है। तो बस मिलते हैं आपसे जल्द नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। तब तक के लिए take care, bye bye, enjoy, love you all, bye.
8 बजे तक नहीं तो।